So hello my dear commerce, कैसे हैं आप सब? मुझे उम्मीद है कि मस्त होंगे, झकास होंगे, जैसे कि हमेशा ही रहते हैं, है ना, और अच्छे तरताजा भी होंगे। तो चलिए फिर आज निक्कू भैया आए हैं तो क्या लाए हैं वो इंपॉर्टेंट है। तो हम आज आपके लिए लेके आए हैं ledger एंड trial balance. जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक पूरा क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है। सबसे पहले हमने जर्नल एंट्री पढ़ी, जर्नल एंट्री करने के बाद हमने फिर सब्सिडरी बुक्स के बारे में जाना। यहां पे भी थोड़ी सी सब्सिडरी बुक का रिवीजन हो जाएगा, जनरल एंट्री का भी रिवीजन हो जाएगा। देन उसके बाद आगे की कार्रवाई शुरू होगी जहां पे पोस्टिंग की जाती है, यानी कि हम ledger को समझेंगे। पोस्टिंग करने के बाद ledger से वैल्यूज ट्रांसफर होती है trial balance में, तो हम trial balance को भी समझेंगे। यानी कि ये दोनों चीजें हमारी यहां पर कंप्लीट हो जाएंगी। ledger और trial balance खुद में कोई बहुत टफ चीज नहीं होती। रियल लाइफ में तो आप जर्नल एंट्री करेंगे और सॉफ्टवेयर आपको ledger और trial balance बनाकर दे देंगे। बट क्योंकि आप 11th क्लास में है, पहली बार आए हैं, तो ये सारी चीजें आपको पता तो होनी चाहिए होती कैसे है, कुछ बेसिक्स तो क्लियर होने चाहिए, तो इस क्लास में क्लियर हो जाएंगे। और जैसा कि बचपन में होता है, जब हम छोटे होते हैं, हमें चलना नहीं आता, बार बार गिरते हैं, तो पेरेंट्स हमारा हाथ पकड़ते हैं और आगे लेकर चलते हैं। सेम ऐसे ही 11th क्लास में जब आप आए होंगे, नई नई चीजें सुनी होंगी, समझोगी, नहीं समझ में आ रही होंगी, तो अब अगर आपने journal entry, ledger, trial balance, subsidiary book इनको समझ लिया, इनका हाथ पकड़ लिया, तो फिर आप आगे चलना आसान हो जाएगा। मुझे उम्मीद है कि अगर आपने अभी तक इस सीरीज से वीडियोस नहीं देखी तो इनको वीडियोस को सीरीज से ही देखिएगा, भले ही एक संडे निकालिए और उसमें देख लीजिए, पर चारों वीडियोस अगर आप लाइन के साथ देखेंगे तो आप कनेक्ट कर पाएंगे कि जर्नल एंट्री कैसे हुई, फिर सब्सिडरी बुक कैसे बने, फिर उससे ledger पे कैसे गए, एंड देन उसके बाद हमने trial balance बनाया है। फिर इसके बाद के जो चैप्टर है जो हमारे पास तीन आएंगे, बीआरआईएस डेप्रिसिएशन या फिर बिल्स ऑफ एक्सचेंज, फिर ये तीनों चैप्टर अलग हो जाते हैं। उसके बाद के जो चैप्टर आएंगे वो फिर यहीं से कनेक्ट हो जाएंगे, यानी कि trial balance सही बनेगा, फाइनेंशियल स्टेटमेंट विदाउट एडजस्टमेंट, और फिर हम उसमें विद एडजस्टमेंट भी सीखेंगे। फिर जब ये सब सीख लेंगे तो इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स भी हमारे लिए आसान हो जाएगा, वो भी हम करेंगे। देन उसके बाद है कंप्यूटर्स एंड accounting, जिनके उसमें इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स नहीं है या बिल ऑफ एक्सचेंज नहीं है तो वो ना भी करे तो चलेगा, पर मेरी एडवाइस रहेगी आपको जरूर करना है, क्योंकि आज नहीं है तो कल आएगा ना बॉस। तो कल की मुसीबत का सामना अगर आज आप आज से सीखेंगे तो आपको ही फायदा होगा, है ना। तो इसलिए मैं लेक्चर जरूर लेकर आऊंगा, चाहे आप सीबीएसई बोर्ड में हैं चाहे नहीं है, या किसी भी बोर्ड में है और आपके यहां नहीं है तो भी आप जरूर कीजिएगा, ये मेरी एडवाइस रहेगी। चाहे जो भी चैप्टर आपके कोर्स में हो या ना हो, जो भी हमें मालूम है कि 11th के अंदर आते हैं मेजरली, हम वो सारा 11th में कवर करेंगे, ठीक है। चलो फिर स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो आज के लेक्चर में सबसे पहले है ledger के बारे में जानेंगे, trial balance के बारे में जानेंगे। पहले हम इनकी थ्योरी समझ लेंगे। थ्योरी समझना क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा कोई बड़ी टफ चीज नहीं है, बहुत ही इजी चीजें हैं, तो हम थ्योरी जान लेंगे। उसके बाद हम एक क्वेश्चन लेंगे, फिर उसके बाद एक और क्वेश्चन लेंगे, यानी कि टोटल तीन क्वेश्चन होंगे। उसमें हम ये सब सीख जाएंगे कि ledger कैसे बनाए जाते हैं, trial balance कैसे बनाया जाता है। हर क्वेश्चन में एक में हम सब्सिडरी बुक भी बनाएंगे साथ में, ताकि आपको उसका भी नॉलेज मिल जाए, एक रिविजन और हो जाए। देन उसके बाद हम लेजर्स भी बनाएंगे। तो आर यू रेडी? मुझे उम्मीद है आप कहोगे हाँ जी हाँ जी हाँ जी। तो चलो फिर शुरू करते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं मीनिंग ऑफ ledger.
ledger क्या है बॉस? तो ledger is a book, is a book एक किताब है या फिर एक रजिस्टर कह लो, which contains record of all transactions in a summarised and classified form. यानी कि आप सारे ट्रांजैक्शन को समराइज्ड और क्लासिफाइड फॉर्म में जिस रजिस्टर में, जिस बुक में या जिस जगह पर लिखते हैं उसको कहते हैं ledger. ठीक है, thereafter all the accounts are balanced and trial balance is drawn to prepare financial statements of a business entity. So ledger is called principal book. भैया इसको करो ब्लू बॉक्स में, क्यों क्यों क्यों? क्योंकि एमसीक्यू में आ सकता है, आपको पता होना चाहिए। ledger को ही हम प्रिंसिपल बुक कहते हैं। ओरिजिनल बुक हमारी जर्नल एंट्री होती है या सब्सिडियरी बुक, उसके बाद जो बुक बनाई जाती है उसे कहते हैं ledger. तो ledger हमारी प्रिंसिपल बुक हो गई, उसी के बेस पे trial balance बनता है। ठीक है, चलो आगे बढ़ जाओ भैया जी। मैंने कहा okay. Now according to LC Cropper जी, ये क्या बोलते हैं? The book which contains a classified and permanent record of all the transaction of a business is called the ledger. यानी कि एक ऐसी बुक जहां पर समराइज्ड वे में सारे ट्रांजैक्शंस का रिकॉर्ड मिलेगा, उसको बोलेंगे ledger. ठीक है, थ्योरी में ये काफी सिंपल है, बस जो पॉइंट है वो इंपॉर्टेंट पॉइंट ये वाला है कि ये आपको याद रखना है कि इसी को प्रिंसिपल बुक कहते हैं या सेकेंडरी बुक भी इसी को कहते हैं। ठीक है, कई जगहों पे सेकेंडरी बुक वर्ड भी लिखा हुआ मिल जाता है। नाउ ऑब्जेक्टिव्स ऑफ ledger क्या है? सबसे पहली बात तो personal accounts reveal how much payment is due from each customer and how much amount is payable to each supplier, है ना। यहाँ पे पर्सनल अकाउंट बनाए जाते हैं खूब सारे, तो यहाँ ये पता चलता है किस किस कस्टमर से हमें पैसे चाहिए, किस किस सप्लायर को हमें पैसे देने हैं, तो ऑब्जेक्टिव है ना, ये पता चलना चाहिए। फिर नॉमिनल अकाउंट में हमें ये पता चल जाता है टोटल परचेज क्या है, टोटल सेल्स क्या है, amount paid on various heads of expenses या amount received on various heads of income. तो जब हम नॉमिनल accounts के ledger बनाते हैं तो हमें यह पता चलता है परचेज कितना किया, सेल कितना किया, कितने सारे एक्सपेंस किए, कौन से एक्सपेंस की वैल्यू क्या क्या थी, कितना टोटल एक्सपेंस किया, कहां कहां से कितनी कितनी इनकम हमको मिली। और फिर लास्ट में आप देख ही रहे होंगे पर्सनल नॉमिनल है तो अगला कौन सा बचा, रियल अकाउंट। तो real account reveals the amount of various assets, सारे एसेट्स के अमाउंट भी आपको यहीं पर पता चल जाते हैं। क्योंकि जब आप जर्नल एंट्री में जा रहे होते हो तो जर्नल एंट्री में क्या होता है, ये जर्नल एंट्री है, ठीक है, यहां पे इनकम की एंट्री होगी, फिर एक्सपेंस की एंट्री होगी, फिर रियल अकाउंट की एंट्री हो जाएगी, फिर कहीं पर क्या बोलते हैं कैपिटल की एंट्री हो जाएगी, है ना, कैपिटल की एंट्री जब जब कैपिटल आएगा, या फिर मान लीजिए कोई लाइबिलिटी की एंट्री होगी, तो एक्सपेंस, तो हमें खूब सारी एंट्रीज खोजनी पड़ेंगी। पर जब हम ledger में जाएंगे तो ledger यहां पे लिखा होगा एक्सपेंस का ledger, यानी कि जितनी भी यहाँ एंट्री है, जितनी भी यहाँ एंट्री है, सब किसकी एंट्रीज हैं? एक्सपेंस की एंट्रीज हैं। फिर कुछ बैलेंस बचेगा, ठीक है, बैलेंस बचेगा, यानी कि यहाँ पे जो बैलेंसिंग कैरी फॉरवर्ड होगा, बैलेंसिंग बैलेंस कैरी फॉरवर्ड, वो आपको बता देगा कि भाई आपने पूरे साल में उस नाम से जो भी एक्सपेंस है उस पर टोटल खर्चा कितना किया। तो ledger हमारे लिए ये बेनिफिशियल्स होते हैं, ठीक है। तो ये इसके बेसिक ऑब्जेक्टिव्स हैं। सीधा सा पॉइंट है कि हर ledger का अकाउंट बैलेंस हमें मिल जाता है। अब ledger क्योंकि हमने तीन हिस्सों में बांटा है, तो पर्सनल, नॉमिनल और रियल अकाउंट। इसके रूल्स आप याद करके बता दो जनरल एंट्री वाले जल्दी से, है ना। तब तक मैं आगे बढ़ता हूं। Now importance of ledger, complete information of each account. जाहिर सी बात है इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि हर ledger अकाउंट की इंफॉर्मेशन दी जाती है, पूरी कंप्लीट दी जाती है, ठीक है। Now each ledger account is opened in the ledger on a separate page, so complete information pertaining to an accounts available at one place in the ledger. तो इससे क्या होता है, एक प्लेस में हमें सारे लेजर्स मिल जाते हैं, तो ledger से सारे बैलेंसेस दिख जाते हैं एक पेज में, मतलब सारे ledger में तो जितने पेज में मिल जाते हैं, तो सारी एंट्रीज एक ledger के अंदर उससे रिलेटेड सारी एंट्रीज मिल जाती हैं, तो हमें उसका बैलेंस पता चल जाता है, ठीक है। हालांकि बहुत बड़ा पेज हो कोई, क्या बोलते हैं अपन उसको, आ, क्या कहते हैं अपन उसको यार, Guinness book of world record, उसमें अगर कोई नाम लिखाना चाहो तो खूब बड़ा सा पेज बना है, उसमें खूब सारे ledger बना दे। <laughs> गिनीज बुक का तो सिस्टम यही चल रहा है, खूब सारे लोग इकट्ठा हो जाओ, कुछ गा दो, गिनीज बुक का रिकॉर्ड हो गया। पर इकट्ठा करना वो मुश्किल काम है ना, क्योंकि उसी में सारे लेजर्स बनाना वो मुश्किल काम है। अगर आप चाहो तो आइडिया बुरा नहीं है, <laughs> ठीक है। Now provide information of various asset, various types. हमें हर टाइप की इंफॉर्मेशन यहां से मिलती है। It provides various types of accounts like real account का बैलेंस मिलेगा, पर्सनल अकाउंट का, नॉमिनल अकाउंट का, और इनके अंदर भी जितने accounts हैं उन सभी के बैलेंसेस मिलेंगे, है ना। ये तो मेजर हेड्स हैं, इसके अंदर भी तो होते हैं। नॉमिनल में हर टाइप का एक्सपेंस आता है या हर टाइप की इनकम आती है, ओके, तो उसके भी बैलेंसेस पता चलते हैं, यानी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन मिलती है। Helpful in preparation of trial balance, जाहिर सी बात है अगर आपने trial balance बनाना है तो भैया हर हालत में ledger तो बनाना पड़ेगा, बिना उसके तो पॉसिबल ही नहीं है। Trial balance is prepared of ledger accounts to check the arithmetical accuracy of ledger accounts for a particular period. The disagreement of trial balance means that either there is mistake in the ledger posting or in the casting any totaling of an account. आ, और यही पता चलता है कि जो मैंने लेजर्स बनाए हैं क्या वो सही बनाए हैं। अगर सही बनाए हैं तो मेरी trial balance मैच कर जाएगी, अगर मैंने नहीं बनाए हैं तो trial balance मैच नहीं करेगी। पर क्या भैया ऐसा जरूरी है कि trial balance मैच हो जाए तो हम सही ही होंगे और ना मैच हो तो हम गलत ही होंगे? तो ऐसा जरूरी नहीं है। हम जब रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर के चैप्टर में जाएंगे तो वहां आपको पता चलेगा कि कई बार ऐसा होता है कि trial balance मैच कर जाती है फिर भी एरर होती है, है ना। तो वो एक अलग बात है। बट मोटा मोटी जो जर्नल व्यू पॉइंट है, है ना, जिसमें नॉर्मली हम कहते हैं ना कि मोटा मोटी व्यू पॉइंट जो है वो यही होता है कि trial balance अगर इक्वल आ गई हाय, लंबी सांस लो, आय हाय आय हाय आय हाय। क्यों? क्योंकि इसका मतलब है कि आपने सही ही किया होगा। चांसेस हैं गलती होने के, वो हम रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर चैप्टर में पढ़ेंगे, बट मोटा मोटी ये रहता है कि अच्छा ठीक है, सब सही हो गया होगा, ठीक है। Now it is helpful in preparation of final accounts, जाहिर सी बात है। फिर trial balance बनता है, trial balance के बाद ही फाइनल accounts बनते हैं, यानी कि trading and profit and loss account और बैलेंस शीट, ठीक है। तो वो भी कब बनेगा? जब ledger बनेगा। ledger बनेगा तो trial balance, trial balance बनेगा तो फाइनल accounts बनेगा। तो इसलिए इसके क्या हो गए, इंपॉर्टेंस हो गए। After the preparation of balances, financial statement और फाइनल accounts, यहां पे ऑफ द trial balances आएगा, ठीक है, of the trial balance are prepared to know the gross profit, net profit और position of assets and liabilities on the accounting date, है ना। After the preparation of the trial balance, financial statements और फाइनल accounts आर प्रिपेयर्ड। उसके बाद ही फाइनेंशियल स्टेटमेंट या फाइनल accounts के लीजिए वो प्रिपेयर किए जाते हैं। जब हम उन्हें प्रिपेयर करते हैं तभी हमें पता चलता है ग्रॉस प्रॉफिट क्या है, नेट प्रॉफिट क्या है, फाइनेंशियल पोजीशंस क्या है कंपनी की। अब आपका भैया ग्रॉस प्रॉफिट क्या है, नेट प्रॉफिट क्या है, तो थोड़ा सब्र करो, फाइनेंशियल स्टेटमेंट में जब हम जाएंगे तो वहां समझ लेंगे, है ना, वहां अच्छे से समझेंगे। अभी बस इतना समझ लीजिए कि एक्सपेंस कम हुए, इनकम ज्यादा हुई, तो हमें एक प्रॉफिट मिलता है डायरेक्ट एक्टिविटी के थ्रू, तो ग्रॉस प्रॉफिट बोलते हैं। इनडायरेक्ट एक्टिविटी के थ्रू जब हम निकालते हैं तो नेट प्रॉफिट बोलते हैं। और जो हमारी बैलेंस शीट है उसी को फाइनेंशियल पोजीशन बोलते हैं। ये तो हमें पता ही है, है कि नहीं है ये बता दो, वरना इतनी बार बता रखा है, पता होना चाहिए। अगर नहीं पता तो यूं कान मोड़ो अपने, हाँ नहीं तो। चलो आगे बढ़ते हैं। और फिर difference between original book of entry and ledger, इसके बीच में हमें डिफरेंस जानना है। अब इतना बता दो ये ओरिजिनल बुक क्या है भाई, जल्दी से बताइए। अगर आपका आंसर है कि भैया ओरिजिनल बुक मतलब जर्नल है तो मैं कहूंगा वेरी गुड, नहीं है तो कान पकड़ो मोड़ो इसको, हाँ नहीं तो याद ही नहीं रखते हैं ये लोग। वैसे मुझे उम्मीद है कि सबने आंसर दे दिया होगा, इसको याद रखने का है, है ना। तो ओरिजिनल बुक यानी कि जर्नल और original book of entry journal है, और ledger में हमें डिफरेंस पता करना है, क्योंकि दोनों चीजों में जाहिर सी बात है कुछ डिफरेंस है। कोई हमारे लिए ओरिजिनल एंट्री है, कोई हमारे लिए प्रिंसिपल बुक कहलाता है ना, कोई ओरिजिनल एंट्री बुक कहलाता है, तो वैसे भी डिफरेंस दिख रहा है। कईयों में हम सिर्फ एंट्रीज करते हैं, बैलेंसेस नहीं मिलता, तो वही डिफरेंसेस को हमें यहाँ देखना है। ऑल्दो अगर आप नॉर्मल भी समझेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। फिर भी the balance The business transactions are recorded first in the books of original entry, that is in the journal or in the subsidiary book, है ना। या तो जर्नल में होगा या तो सब्सिडरी बुक में ही इसको हमने सबसे पहले रिकॉर्ड करते हैं। बट यहां पर क्या होता है, सारे ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड तो इन दी जर्नल और इन दी सब्सिडरी बुक होते हैं, but later posted to ledgers account, फिर बाद में ledger अकाउंट में पोस्ट होते हैं। तो ledger का काम यह है, जर्नल का काम रिकॉर्ड करना है। All the transactions are record date wise, यहां पर recorded date wise, so at any point of time position of an account can not be determined from the books of original entry. यानी यहाँ डेट वाइज तो चीजें रिकॉर्ड होंगी, पर यहाँ पे कभी भी किसी अकाउंट का बैलेंस नहीं पता चल पाएगा। सिर्फ एंट्री रिकॉर्ड होती जाएगी, होती जाएगी, होती जाएगी, होती जाएगी, जिसका जब से नंबर आता जाता है खूब सारी एंट्री रिकॉर्ड होती रहती है। पर कोई आपसे पूछ ले सैलरी के टोटल बैलेंस क्या है, एक मिनट रुको रुको रुको, पूरी बुक देखेंगे, 15-20 सैलरी के एडजस्टमेंट होंगे, या मान लो जितने भी क्वेश्चंस में जितने भी आपके पास टाइम्स बोला गया होगा सैलरी, उतनी बार आप गिनोगे, फिर उसके बाद टोटल बताओगे। तो ओरिजिनल बुक से आपको टोटल नहीं पता चल पा रहा, आपको अलग से कैलकुलेशन करनी पड़ रही है ना। पर ledger में ऐसा नहीं है। In ledger transactions are classified account wise and date wise, so the position of an account can be determined from books of original entry. तो यहां पर आप पता कर लेते हो, क्योंकि सैलरी का अकाउंट खोलोगे, नीचे एक बैलेंस लिखा होगा, हाँ, यही है भाई बैलेंस, यही यही यही, खत्म बात, ठीक है। तो ये यहां पर होता है। देन उसके बाद trial balance can not be prepared with the help of original book of entry. यहां पर trial balance आप नहीं बना सकते। trial balance बनाने के लिए आपको ledger होना जरूरी है। ledger आपके पास होगा तभी तो उसके बैलेंसेस लेकर आप trial balance बनाओगे। आज हम देख भी लेंगे trial balance कैसे बनता है ना। Trial balance is prepared from ledger records to check the arithmetical accuracy of books of account, है ना। तो आपको ledger की मदद से ही trial balance बनाने का मौका मिल पाएगा। ओके, तो ये डिफरेंस है, बेसिक है, इसमें ज्यादा कुछ है नहीं। अब चलते हैं थोड़ा सा आगे, और अब आता है फॉर्मेट ऑफ ledger. अगर आप फॉर्मेट ऑफ ledger देखेंगे तो यहाँ कुछ नहीं है। यहाँ पे सबसे पहली बात तो जो भी नेम ऑफ एन अकाउंट आएगा वो आ जाएगा, जिनकी बुक्स होगी वो आ जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पर आपका डेबिट साइड आता है और यहाँ पे आपका क्रेडिट साइड आता है। नेचर ऑफ अकाउंट कुछ भी हो, ledger का फॉर्मेट हमेशा ऐसा ही रहेगा। जैसे जनरल एंट्री का एक फॉर्मेट है, चाहे आप किसी की भी एंट्री करो, एंट्री के रूल्स अलग हैं लेकिन फॉर्मेट तो वही है। ऐसे ही ledger का फॉर्मेट हमेशा यही रहेगा, डेबिट साइड ये हो, क्रेडिट साइड वो है, चाहे इनकम हो, चाहे एक्सपेंस हो, चाहे लाइबिलिटी हो, चाहे एसेट्स हो, चाहे कैपिटल नेचर का हो, किसी भी नेचर का हो, फॉर्मेट हमेशा ऐसा ही रहेगा। फॉर्मेट में क्या है, तो सबसे पहले भैया जी डेट वाइज, यानी यहाँ डेट लिखा जाएगा, अकाउंट नेम यहाँ लिखा जाएगा। लेट्स से एग्जांपल के लिए मैं कह रहा हूँ फर्नीचर अकाउंट है, तो यहाँ पे फर्नीचर अकाउंट नाम आ जाएगा, ठीक है। और जिनकी बुक्स में होगा वो ऊपर आएगा, in the books of, okay, in the books of ऊपर आ जाएगा, बाकी फर्नीचर अकाउंट है तो यहाँ फर्नीचर नाम आ जाएगा। देन उसके बाद डेट के बाद पर्टिकुलर्स, यानी जो जो ट्रांजेक्शन हुए होंगे वो यहाँ पर आ जाएंगे, जो जो डेट है वो यहाँ पर आ जाएगी। देन जेएफ, ये आपको पता है कि वहां से यहाँ ट्रांसफर होती है चीजें, तो इसलिए वो यहाँ से वहां पर आते रहते हैं, ठीक है। अब जेएफ तो वही होता है जहां पे हम क्या कहते हैं, जर्नल में हम एलएफ लिखते हैं, वहां एक नंबर आता है और वही नंबर यहां आता है, तो यहां से वो एंट्रीज आपस में मैच हो जाती है। तो जेएफ आता है। फिर हमारे पास रुपीज भैया जी रोकड़ा <laughs> जिसके लिए सारा बिजनेस किया जा रहा है। देन उसके बाद फिर वही है डेट, पर्टिकुलर, जेएफ एंड रोकड़ा। जो चीज डेबिट साइड आएगी वो डेबिट में, जो चीज क्रेडिट साइड आएगी वो क्रेडिट में। अगर आप देखेंगे तो नियम के हिसाब से हमें ये पता होना चाहिए कि एसेट्स और एक्सपेंसेस बढ़ते हैं तो डेबिट में आते हैं। तो जर्नल एंट्री में क्या होता है कि डेबिट में उनका नाम आता है, यहां पर क्या होता है, नाम तो ऊपर होता है, उनसे कंसर्न रिलेटेड चीज बढ़ते वक्त डेबिट में और घटते वक्त क्रेडिट में आती है एसेट्स और एक्सपेंस के केस में। बाकी लायबिलिटी, कैपिटल और रेवेन्यू या रिसिप्ट्स के केस में इसका उल्टा हो जाता है, बढ़ते वक्त क्रेडिट और घटते वक्त डेबिट आ जाती है, ठीक है। तो ये हमारा फॉर्मेट था ledger का, ज्यादा कोई भी दिक्कत है नहीं।
आज हम इलस्ट्रेशन करेंगे तो आपको और आसानी से बनेगा। चलिए अब समझते हैं थोड़ा trial balance के बारे में। किसके बारे में? trial balance के बारे में। पहले हम इनकी थ्योरी पढ़ लेते हैं क्योंकि थ्योरी ज्यादा बड़ी है नहीं, कोई टफ भी नहीं है, तो थ्योरी कंप्लीट कर लेंगे तो फिर प्रैक्टिकल क्वेश्चन करने में आसानी होगी, है ना। और जो क्वेश्चन हमें करना है एक्चुअली ये कोई बेस नई चीज नहीं है, बस एक फॉर्मेट ही पढ़ना है, बाकी सब कुछ पुराना ही है, जर्नल एंट्री ही बेस है, उसी के थ्रू हमें करना होगा, ठीक है। तो चलिए देखिए, a trial balance is the list of debit and credit balances, यानी एक प्रकार की लिस्ट होती है जहां पे डेबिट बैलेंसेस, जहां पे क्रेडिट बैलेंसेस, ये सारे होते हैं। And taken out from the ledger, और ये लिए कहां से जाते हैं? ledger से लिए जाते हैं। यह भी हमने ledger में पढ़ा भी है, है ना। नाउ उसके बाद it also includes balances of cash at bank taken from the cash book. तो यहां पर cash at bank, cash in hand सारे ही रहते हैं, ठीक है। कार्टर जी के हिसाब से, कार्टर जी क्या बोल रहे थे? ये तो, ये तो कार्टर जी ने बोला। अब जे आर बटली बोई जी ने क्या बोला? A trial balance is a statement prepared with the debit and credit balance of the ledger accounts to test the arithmetical accuracy of the book. Basic point वही है कि trial balance या तो एक लिस्ट है या तो एक स्टेटमेंट है जहां पर डेबिट बैलेंसेस, जहां पर क्रेडिट बैलेंसेस, ये सब होते हैं और इनके थ्रू बनता है, मतलब ledger के बैलेंसेस होते हैं, इनके थ्रू trial balance में डेबिट और क्रेडिट साइड पे चीजें आती हैं और अगर ये इक्वल आ जाए तो अर्थमेटिकल एक्यूरेसी चेक हो जाती है। ऑल्दो मैंने आपको बताया कि ऐसे कई केसेस हैं जिसमें कि अर्थमेटिकल एक्यूरेसी यानी ये तो दोनों बराबर आ जाएंगे पर फिर भी कोई डिफरेंस रहेगा, जो कि हम रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स में पढ़ेंगे, है ना। तो ये trial balance का बेसिक मतलब, बेसिक मतलब है एक स्टेटमेंट जहां पर डेबिट साइड होंगी, क्रेडिट साइड होंगी, दोनों बराबर आ गई, बल्ले बल्ले करो क्योंकि trial balance बन गया, है ना, बैलेंसेस के थ्रू। और बैलेंसेस कहां से मिलेंगे? ledger अकाउंट में मिलेंगे। ओके, नाउ दस हम क्या कह सकते हैं? Trial balance is a statement prepared at the end of an accounting period or even earlier from the balances of ledger account to ensure that transactions recorded in the journal and in the subsidiary book have been correctly legalized and balanced. The agreement of both sides of the trial balance confirms the arithmetical accuracy of the accounts at least. है ना। यहीं से हमें पता चलता है जब हम trial balance बनाते हैं तो जो जर्नल एंट्री हमने की, जो सब्सिडरी बुक्स में हमने सब कुछ किया था, उनसे जो चीजें ट्रांसफर हुई ledger में, यानी लेगलाइज जब हमने किया, उनसे जब trial balance बना तो अर्थमेटिकली एक्यूरेट हुआ या नहीं, हमने कहीं कोई गलती तो नहीं कर दी, 539 था हमने कहीं 593 तो नहीं कर दिया। तो ये सब हमें कब पता चलेगा? जब हम trial balance बनाएंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। अब तो trial balance का मतलब मोटा मोटी हम समझ गए। अब इसके कैरेक्टरिस्टिक्स बहुत ही सिंपल है। It includes balances of all ledger accounts, चाहे वो कैश बुक ही क्यों ना हो।
It is working paper, it is not a part of double entry system of book keeping. ये एक प्रकार की वर्किंग पेपर है, ये डबल एंट्री बुक कीपिंग सिस्टम का पार्ट नहीं होती है। Now it is not a part of ledger account, it is a statement. ये ledger अकाउंट भी नहीं कहलाता, इसको एक स्टेटमेंट कहा जाता है, ठीक है, जहां पे लिस्ट ऑफ ledger accounts होते हैं जिनके बैलेंसेस के थ्रू हम डेबिट और क्रेडिट को बराबर करते हैं या देखते हैं कि मतलब हुए कि नहीं, हम खुद से नहीं करते हैं, जो भी बैलेंसेस हैं उसको चेक करते हैं। It can be prepared on any convenient date और at the end of an accounting year. आप जब चाहे तब इसको बना सकते हैं। ये भी अब सॉफ्टवेयर की मदद से ही बनता है। बेसिक चीज जो करनी होती है वो जनरल एंट्री ही करनी होती है। Now it is prepare to test the arithmetical accuracy of the ledger accounts. ये अर्थमेटिकल एक्यूरेसी चेक करने के लिए बनाए जाते हैं। It is not a conclusive proof of accuracy of books of account. देखो मेन पॉइंट अब आ गया। Various errors are not disclosed by the trial balance. Example, error of principal, compensatory errors, both side of omissions और error of commission, etc. यानी बहुत सारे ऐसे एरर्स होते हैं जो यहां पर पता नहीं भी चल पाते हैं, जो कि हम रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर के चैप्टर में पढ़ेंगे। पर मोटा मोटी यह माना जाता है कि अगर ये मैच हो गए तो अर्थमेटिकली ये सही हो गए हैं। बाकी कॉन्सेप्चुअली क्या डिफरेंस हो रहा है, कहां पे क्या इफेक्ट पड़ रहा है, वो तो हम देखेंगे, उसको सुधारना कैसे वो भी सीखेंगे, ठीक है। चलो भैया आगे बढ़ते हैं। हमने कहा ओके ऑब्जेक्टिव्स, भैया ऑब्जेक्टिव्स क्या है? सबसे पहला to ascertain the arithmetical accuracy of ledger account. ये सबसे पहला ऑब्जेक्टिव है कि भाई अर्थमेटिकली सही है कि नहीं, टोटलिंग के हिसाब से डेबिट और क्रेडिट सही आ रहे हैं या नहीं, दोनों मैच हो रहे हैं या नहीं, तो यही पॉइंट है। Trial balance is prepared with a view to knowing whether the ledger posting of various accounting transactions is correct or not. Thus, agreement of both sides of trial balance confirms the arithmetical accuracy of account on a particular date. Then provides summary of ledger accounts. यहाँ पे ledger accounts की summary मिलती है एक तरीके से, है ना। Trial balance incorporate the debit and credit balances of various ledgers accounts, so it act as a summary of various ledger accounts, है ना। क्योंकि एक तरीके से आपके पास क्या होगा, खूब सारे ledger के बैलेंसेस होंगे, 15-20 अकाउंट हो गए मान लो, वही 15-20 अकाउंट के बैलेंसेस पहुंच जाएंगे trial balance के अंदर। तो एक तरीके से ledger का भी समरी यहां पर पता चल जाता है, एक तरीके से बन जाती है। Now helps in deduction and location of error. अगर मान लो भैया जी टोटलिंग में कहीं मिस्टेक आ रही है, या फिर टोटलिंग के बाद एसेट्स डेबिट और क्रेडिट साइड बराबर नहीं आ रही है, तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ कि कुछ ना कुछ तो एरर है, तो बस फिर वो एरर भी देखने को मिल जाती है। The disagreement of trial balance means existence of some error. The error can easily be detect and corrected, but it falls it fails to disclose all the errors in book keeping. ठीक है, तो यहां पर वो सारी चीजें पता चल जाती जो कि हमें नहीं पता चल पाई थी अभी तक। ठीक है, ओके, चलो फिर आगे बढ़ते हैं। अब उसके बाद लास्ट है helps in preparation of final account. यह भी हमने सोच ही लिया होगा, अगर आपने थोड़ा भी दिमाग लगाया होगा तो जाहिर सी बात है trial balance से ही फाइनल अकाउंट बनता है, तो उसको बनाने में मदद trial balance की ही होती है, तो ये भी इसका एडवांटेज ही है, है ना, या ऑब्जेक्टिव कह लीजिए। Trial balance contains the balances of all the ledger accounts, so Final accounts of the firm can be easily prepared, which includes trading account, profit and loss account and balance sheet. तो इन सब का पता चलेगा, इन सबको आप बना पाओगे कब? जब आप बनाओगे trial balance. ठीक है, यहाँ थ्योरी है, थ्योरी थोड़ी सी इसकी ऐसी ही है, सिंपल सी बातें हैं। अगर आती है तो आपको दो तीन नंबर में अगर आए तो प्लीज उसके पूरे मार्क्स लीजिएगा, एक भी कटने मत दीजिएगा। अब चलते हैं हम trial balance की फॉर्मेट की तरफ या स्पेसिमेन की तरफ। तो trial balance क्या होता है भैया? तो यहां पर आएगा पर्टिकुलर्स, यानी यहां पर सारे ledger अकाउंट होंगे, जो भी एसेट से रिलेटेड होंगे, तो एसेट्स नहीं आएगा, उसके नाम आएंगे, है ना। फिर उसके बाद जो भी एक्सपेंस से होंगे, इसमें कोई सीरीज नहीं है, आप जैसे चाहे वैसे लिख सकते हैं, यहाँ कोई सीरीज का भी चक्कर नहीं होता है, ठीक है। फिर इनकम, लाइबिलिटी या कैपिटल, ठीक है। फिर जाहिर सी बात है भैया जी एसेट्स और एक्सपेंस के बैलेंसेस मोस्टली डेबिट ही होते हैं, है ना, और फिर कुछ के क्रेडिट होते हैं। ये दोनों कितने होने चाहिए? बराबर होने चाहिए। अगर ये दोनों बराबर हो गए हैं तो फिर ओके, अदरवाइज पता करो दया गलती कहां हुआ, ठीक है। तो ये डायलॉग आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये trial balance का फॉर्मेट है जिसमें पर्टिकुलर्स में accounts के नाम आएंगे, then L F है क्योंकि वहीं से ledger से ही पोस्टिंग हो रही है ना, यहाँ पे एल एफ लिखा जाता है। Then यहाँ पे डेबिट क्रेडिट बैलेंस, मोस्टली आपको एल एफ मिलेगा भी नहीं, पर्टिकुलर डेबिट और क्रेडिट भी लिखेंगे तो भी चलता है, बट फॉर्मेट का पार्ट यही है, तो आपको इसको ध्यान रखना है, है ना, ठीक है। फिर लास्ट में इसकी टोटलिंग और इसकी टोटलिंग, दोनों की टोटलिंग बराबर होनी चाहिए। ओके, चलो थ्योरी एस्पेक्ट्स हमने कवर कर लिया। अब बारी है थोड़ा सा इसको मेथड्स को, यानी कि इसको बनाने की भी, कि इसमें तीन मेथड्स होते हैं। हालांकि आपके लिए जो मेथड है वो बैलेंस मेथड यूज होता है, हम उसी पे क्वेश्चंस करेंगे, पर एक लास्ट में एक स्लाइड में मैं बता दूंगा, क्योंकि बाकी दो मेथड्स नाम के हैं, एनसीईआरटी में दिए हुए हैं, तो मेरा तो फर्ज है कि एनसीईआरटी में जो भी है वो मैं आपको कम से कम थोड़ी बहुत तो आपके दिमाग में बात रख ही दूं, है ना। वरना यहां पे तीन मेथड्स होते हैं और हम जिस मेथड को यूज करेंगे वो होगी ये वाली मेथड। अभी नाम भी बता देता हूं, ये वाली, ठीक है। हालांकि नाम क्या है भैया, तो इनके नाम है टोटल मेथड, यहां पे टोटल्स किया जाता है। अभी सिर्फ नाम के लिए देख लीजिए, फिर थ्योरी में अभी हम समझते हैं इसको। फिर यह है बैलेंस मेथड, इसी को ज़्यादा यूज़ किया जाता है और इसी को बनाया भी जाता है, इसी को मोस्टली लोग करते हैं। बाकी एनसीईआरटी में है, किसी ज़माने में शायद बनता होगा या किसी ने कहा कि भाई हमें दूसरा तरीका भी चाहिए तो उनको दे दिया गया, अदरवाइज यही कारगर भी है, काम का भी यही है और ज़्यादा कोई माथापच्ची भी नहीं है, ठीक है। एंड then उसके बाद लास्ट में हमारे पास, लास्ट में कुछ नहीं है, इन दोनों का टोटल कर दो, यानी कि टोटल कम बैलेंस मेथड, ठीक है। तो ये इनके नाम हो जाते हैं। तो ये तीन है जिसमें से यही है, यही है, यही है जो आपको बनाना है। जिस तरीके से आपको बुक्स में मोस्टली क्वेश्चंस भी इसी तरीके पे मिलेंगे, सिर्फ एनसीईआरटी ऐसा है जहां पर आपको ये तीन नाम दिखने को मिल सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं।
अब इनके बारे में समझते हैं एक एक करके। तो टोटल मेथड में क्या होता है? In this method total of each side in the ledger debit and credit is ascertained separately and shown in the trial balance in the respective columns. इसमें क्या होगा? कुछ नहीं करना, आंख बंद कर लो, ledger का डेबिट का पूरा टोटल कर दो, क्रेडिट का पूरा टोटल कर दो, जो जो आया, नहीं आया तो हटा दो, वहां नहीं है कुछ भी तो कुछ नहीं आएगा, जीरो आएगा। तो इस साइड का भी टोटल कर दिया, इस साइड का भी टोटल कर दिया, जाके trial balance के डेबिट साइड लिख दो, क्रेडिट का क्रेडिट साइड लिख दो, कोई माथा पच्ची नहीं है। सारे टोटल डेबिट के डेबिट साइड में trial balance के लिख दिए, ledger के डेबिट, ledger का क्रेडिट में अगर कुछ है तो ठीक है, नहीं है तो कुछ नहीं लिखेंगे, कुछ है तो सारा का सारा कहां पहुंच गया, credit side of trial balance, खत्म, टोटल बैलेंस मेथड खत्म, ठीक है। Now total of debit column of trial balance should be agree with the total of credit column. जाहिर सी बात है फिर टोटल ऑफ डेबिट क्रेडिट के बराबर होना चाहिए, because the accounts are based on double entry system है ना, डबल एंट्री सिस्टम है भाई, तो जितना डेबिट उतना ही credit, equal and opposite reaction वाला कॉन्सेप्ट यहां भी अप्लाई होता है कि every debit has an equal and opposite credit, ठीक है। This method is not widely used in practice as it does not help in assuming the accuracy, यहाँ स्पेस नहीं है, एक्यूरेसी है, ये पूरा वर्ड है, of balances of various accounts and preparation of financial statements. Although, however, बोल ही दिया है, this method is not widely used, इसको वाइडली यूज नहीं करते हैं in the practice as it does not help in assuming the accuracy of balances. यहाँ पे एक्यूरेसी ऑफ बैलेंसेस का नहीं पता चल पाता है, इसलिए इसको इस्तेमाल ज्यादा नहीं किया जाता है और इसके वजह से बनाया भी नहीं जाता है। जो मोस्टली वाइडली यूज है वो ये रहा, इसको करते हैं अपन ब्लू कलर। क्यों? क्योंकि भैया जी ये सबसे ज्यादा यूज किया जाता है, इनफैक्ट यही ही यूज किया जाता है ऐसा भी बोल सकते हैं। अब इसमें होता क्या है तो देखिए, this is the most widely used method in practice. Under this method, trial balance is prepared by the showing the balance of all ledger accounts and totaling up the debit and credit columns. देखिए क्या है, showing the balances, यानी कि यहां पर अगर आपके पास डेबिट साइड है और क्रेडिट साइड है, टोटल मेथड में तो इनकी टोटलिंग करो, trial balance के डेबिट में लिखो, इनकी टोटलिंग करो, trial balance के क्रेडिट में लिखो। लेकिन बैलेंस मेथड में अगर मान लीजिए यहां पर एक लाख है और यहां पे नब्बे हजार है, ठीक है, तो यानी कि यहां बैलेंस आया दस हजार, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए। तो ये बैलेंस क्यों आ रहा है? क्योंकि डेबिट बैलेंस है ना, डेबिट साइड बड़ा है तो यानी कि डेबिट बैलेंस है, तो इसको भेज दो trial balance के, ये डेबिट है तो यहां पर दस हजार, ठीक है, यहां पे दस हजार भेज दो, टेन के लिख दिया है मैंने।
लो थोड़ा बड़ा ही बना देता हूं ताकि आपको ध्यान ही रहे अच्छे से। लो भैया जी थोड़ा सा बड़ा बनाओ, मैंने कहा ओके ठीक है। ये डेबिट साइड है, ये क्रेडिट साइड है, ये पर्टिकुलर में आता है, ठीक है। ये trial balance की हेडिंग हो गई। नाउ यहां पर क्या होगा, तो यहां पर जो भी यहाँ पे नाम आ जाएगा जिसका भी अकाउंट होगा, और दस हजार रुपए यहाँ पे डेबिट साइड चले जाएंगे। क्यों? क्योंकि डेबिट साइड का बैलेंस बड़ा है, क्रेडिट साइड का छोटा है, तो ये जो बैलेंस है ये डेबिट बैलेंस माना जाता है, तो ये डेबिट साइड पर आ जाएगा। अगर मान लीजिए क्रेडिट साइड पे बैलेंस आ रहा होता तो फिर हम उसको क्रेडिट साइड पे लिख देते। तो ऐसे ही डेबिट क्रेडिट डेबिट क्रेडिट करके लिखते रहते हैं और बाद में बराबर आना चाहिए। तो यानी यहां पर हमने सिर्फ ये बैलेंस लिया, ये सिर्फ बैलेंस लिया। अगर हम टोटल मेथड में होते, अगर हम टोटल मेथड में होते तो टोटल मेथड में डेबिट और क्रेडिट है ना, तो डेबिट साइड एक लाख है, क्रेडिट साइड नब्बे हजार है, तो यहां लिखते एक लाख और यहां लिखते नब्बे हजार। तो टोटल मेथड में total of debit total of credit आता है, बस इतनी सी बात है, ठीक है। बाकी हम क्वेश्चन करेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। इसमें कोई भी ज्यादा तीस मार खान वाला काम नहीं है, बस पावर ऑफ अलर्टनेस का खेल है कि भाई टोटलिंग सही होनी चाहिए, अकाउंट का कौन सा बैलेंस कहां जा रहा है ये पता होना चाहिए। बाकी तो हलवा, एकदम हलवा चैप्टर है ये, ठीक है। Now of the trial balance, so to assure their correctness account balances are used because the balances summarize the net effect of all transactions relating to an account and helps in preparing the financial statements, है ना। यहां पर क्या होगा, हम बैलेंसेस लेंगे तो एक तरीके की समरी हो गई ना, बैलेंसेस मतलब कि समरी। तो यहां पर क्या होता है, समरी हो जाता है सारे accounts का। तो यहां पर ज्यादा अच्छे से अर्थमेटिकल एक्यूरेसी निकल पाती है, इसलिए भी हम इसको ज्यादा यूज करते हैं। फिर फायदा क्या हो, टोटल डेबिट ले लिया, टोटल क्रेडिट ले लिया, सारी एंट्री ले लेते हैं, <laughs> है ना। कई बार गुस्से ऐसे कहता है अबे यार इतना लेना अच्छा सारी एंट्री ले लेते नहीं। तो यहां पर क्या हमने सिर्फ एक फिगर लिया और उससे ही हमारा सारा काम बन जाता है। तो एक समरी टाइप का बन गया है ना, जो कि हम कहते हैं कि trial balance समरी टाइप में ही होना चाहिए। And helps in preparing the financial statement, और ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने में मदद तो करता ही है। It may be noted that in trial balance normally in place of balances in individual accounts of the debtor, a figure of sundry debtors is shown, and in place of individual accounts of creditor, a figure of sundry creditor is shown. इन्हीं मतलब खूब सारे डेटर्स होते हैं, खूब सारे क्रेडिटर होते हैं, इन सब के फिगर को जोड़कर हम दिखाते हैं तो हम उसको सन्ड्री डेटर बोल देते हैं। अगर क्रेडिटर का केस तो हम उसको सन्ड्री क्रेडिटर बोल देते हैं। इसीलिए मैंने आपको बताया कि डेटर और सन्ड्री डेटर में बहुत ज्यादा कोई डिफरेंस होता नहीं है, इकट्ठा हो जाता है। डेटर में यानी पर्सनल पर्सनल अकाउंट है, सन्ड्री डेटर यानी इकट्ठे अकाउंट को दिखा देते हैं, तो हम उसको सन्ड्री डेटर बोल देते हैं, है ना। तो ज्यादा इसमें कुछ डिफरेंस नहीं है। Now balance method most widely used method है, ये बात आपको याद रखना है। फिर आते हैं तीसरा मेथड, ये तीनों ही एनसीईआरटी में दिए हैं, अदरवाइज आपको शायद बुक्स में मिले भी नहीं, है ना। Now this method is a combination of total method and balance method. इसमें क्या है, टोटल मेथड के दो फिगर और बैलेंस मेथड के दो, यानी कि कुछ नहीं करना है भैया जी, ये रहा trial balance, ठीक है, ये रहा trial balance, ये और ये ऐसे कर दो, ठीक है, बीच में एक यहाँ पर ऐसे कर दो, ठीक है। तो ये यहाँ से ऐसे गया, यहाँ पे लिख दो टोटल, यहाँ पे लिख दो बैलेंस, ये टोटल का डेबिट क्रेडिट, ये बैलेंस का डेबिट और क्रेडिट, और इसकी हेडिंग आ जाएगी टोटल कम बैलेंस मेथड, ठीक है। यानी कि यहाँ पे चार कॉलम खुल जाएँगे, जो टोटल का बना है चिपका दो, जो बैलेंस मेथड से बनाया चिपका दो, दोनों को फिर जोड़ दो, बस खत्म, ठीक है। दोनों को जोड़ दो मतलब कि यहाँ पे टोटल, यहाँ पे बैलेंस मेथड आ गया। तो इसे हम टोटल कम बैलेंस मेथड कहते हैं, इसलिए इसको यूज नहीं करते क्योंकि ये कुछ खुद में कोई मेथड नहीं है, ये तो दोनों को जोड़ के एक बना दी गई है कि भाई दोनों देख लो जाओ, जिसको ज्यादा मन करे। And under this method, four columns of amount are prepared, two columns for writing of debit and credit of totals of various accounts, and two columns for writing the debit and credit balances of these accounts. However, this method is also not used in practice because it is time consuming and hardly serves any additional or special purpose. यहाँ पे कोई नया पर्पस तो सॉल्व हो नहीं रहा होता है, तो इसको कहते हैं जाओ जाओ साइड हो जाओ, साइड हो जाओ, यानी कि इसको ज्यादा कोई यूज करता नहीं है। इसीलिए मैंने आपको बताया एनसीईआरटी में तो आपको पता तो होना ही चाहिए, क्योंकि क्या पता सीयूटी में अगर एनसीईआरटी से रिलेटेड आए तो, ऑल्दो अभी तो ट्वेल्थ क्लास का भी आपका बचा हुआ है तो ट्वेल्थ क्लास से रिलेटेड ज्यादा पूछा जाता है, बट क्या पता कल को अगर कोई भी सिलेबस चेंज हुआ, इलेवंथ भी आ जाए या कुछ आ ही जाए एक दो क्वेश्चन, तो आपको पता होना चाहिए। तो हमने वो तो बता दिया है। अब क्या करना भैया, अब हमें क्वेश्चंस करने हैं। क्या करने हैं? क्वेश्चंस करने हैं, ठीक है। मोस्टली मैंने आपको बताया कि हम क्वेश्चंस बैलेंस मेथड पर ही करेंगे। लास्ट में मैं आपको समझा दूँगा एक नॉर्मल तीन चार अकाउंट में कि भाई टोटल होता तो कैसा होता है ना, क्योंकि उसमें है कुछ नहीं। नाउ हमारे पास क्वेश्चन है trial balance from the following information of Kamal stores as on इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस। हमारे पास trial balance का फिगर दिया हुआ है, हमें क्या करना है, trial balance बनाना है। एक क्वेश्चन ये बहुत सीधा सा है, इसमें मैंने आपको सीधे दे दिए हैं, है ना। इसमें हमारे पास कोई भी जनरल एंट्री वनल एंट्री कुछ नहीं करना है, हमने सीधा बैलेंसेस हमारे पास गिवन है, हमें बस इसको पुट करना है। तो आपको ये पता होना चाहिए कौन सी चीज डेबिट होती है, कौन सी चीज क्रेडिट होती है। उसके लिए आपको ये पता होना चाहिए एसेट्स डेबिट होते हैं, एक्सपेंसेस डेबिट होते हैं, है ना, क्योंकि उनके बैलेंस डेबिट बैलेंस होते हैं, और लाइबिलिटीज, कैपिटल या रिवेन्यू रिसिप्ट्स के बैलेंसेस क्रेडिट होते हैं, तो वो क्रेडिट साइड पे लिखना है। बस इतना पता हो बन जाता है सवाल। तो देखिए सबसे पहले आ रहा है कैपिटल अस्सी हजार, परचेज सत्तर हजार, तो एक एक करके लिखते जाते हैं। कैपिटल कहाँ आएगा, बोलते जाइए मेरे साथ, क्रेडिट साइड है ना, कैपिटल बैलेंस क्रेडिट साइड है, तो बस कुछ नहीं करना, कैपिटल ये रहा, क्रेडिट साइड पे हम गए, ये हमारे पास एल एफ है, ये इसका अमाउंट है डेबिट का, और ये अमाउंट है इसका क्रेडिट का। बाकी हेडिंग है अपने पास, है ना, trial balance as on this date है, सॉल्यूशन है, और इन द बुक्स ऑफ अगर आप लिखना चाहते तो लिख सकते हैं। तो अस्सी हजार हमारा ये हो गया।
ठीक है, तो अस्सी हजार हमने यहाँ लिख दिया, बात खत्म। फिर उसके बाद परचेज, परचेज का बैलेंस क्या होता है, डेबिट, तो ये आ गया हमारे पास डेबिट साइड पे सत्तर हजार। ये देखिए परचेज लिखा, अब ये डेबिट साइड पे यहाँ आएगा, है ना, तो ये आ गया सत्तर हजार, ठीक है। देन उसके बाद आगे बढ़ेंगे, फिर रिटर्न इनवर्ड। अब देखिए सेल्स इनकम होती है, पर सेल्स रिटर्न उसमें से माइनस हो रही होती है, तो सेल्स रिटर्न का डेबिट बैलेंस होता है। सेल्स रिटर्न का क्या होता है, डेबिट बैलेंस होता है। सेल्स का होता है क्रेडिट बैलेंस, तो ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो रिटर्न इनवर्ड, रिटर्न इनवर्ड हमारे पास दो हजार रुपए का यहां आ जाएगा, ठीक है। Then discount received, discount received हमारे लिए क्या है, इनकम है दो हजार रुपए। ये देखिए दो हजार रुपए डिस्काउंट रिसीव्ड है, डिस्काउंट अलाउड एक हजार रुपए। तो डिस्काउंट रिसीव्ड यहां पर आ जाएगा credit side, discount received income है ना, तो क्रेडिट बैलेंस आएगा, और डिस्काउंट अलाउड हमारे लिए खर्चा होता है तो एक हजार रुपए यहां पर आ जाएगा, ठीक है। देन उसके बाद ये भी हो गया। फिर सेल्स, ये हमारे लिए इनकम होती है, रिटर्न आउटवर्ड ये भी हमारे लिए क्या होगा, जैसे सेल्स रिटर्न हमारे लिए डेबिट बैलेंस होता है, ऐसे ही रिटर्न आउटवर्ड हमारे लिए क्रेडिट बैलेंस होता है, परचेज में से माइनस होता है, है ना, तो हमारे लिए क्रेडिट बैलेंस है, तो सेल्स और रिटर्न आउटवर्ड दोनों उस साइड, तो एक सौ पांच और एक हजार, तो सेल्स एक सौ पांच और एक हजार हमारे पास रिटर्न आउटवर्ड आ जाएगा, ठीक है। तो ये भी हमारा हो गया। देन उसके बाद सैलरी, सैलरी हमारे लिए एक्सपेंस है, कैरिएज हमारे लिए एक्सपेंस है, फर्नीचर हमारे लिए एसेट्स है, पर ये तीनों ही डेबिट साइड जाते हैं। तो बीस हजार सैलरी, तीन हजार पांच सौ और बीस हजार फर्नीचर। तो अभी इनपुट नहीं, पहले नीचे ये रहा सैलरी, ठीक है, बीच में वो इनपुट इनपुट लिखा तो मैं सैलरी से लिख रहा हूं। बीस हजार सैलरी, तीन हजार पांच सौ कैरिएज एंड बीस हजार का फर्नीचर, ठीक है। चलिए अब क्या क्या बचा, तो यहां तक तो हम पहुंच गए हैं, कहां तक पहुंच गए हैं, हाँ ये यहां तक हम पहुंच गए। अब बचा लोन और इंटरेस्ट ऑन लोन। देखिए लोन अगर सिंगल वर्ड लोन का लिखा होता है तो ये हमारे लिए लाइबिलिटी होता है, यानी क्रेडिट बैलेंस। अगर लोन्स एंड एडवांसेस, बात याद रखिएगा, लोन्स एंड एडवांसेस लिखा हुआ है तो फिर वो हमारे लिए एसेट होता है। इसका मतलब है कि हमने किसी को लोन दिया है, ठीक है, ये बात याद रखिएगा। तो यहां लोन लिखा है तो ये हमारे लिए लाइबिलिटी है। तो भैया जी लोन किस साइड पर है, लोन यहां तो है नहीं, तो नेक्स्ट पेज पे होगा। तो ये रहा हमारे पास लोन, ये हमारे लिए लाइबिलिटी है, तो पच्चीस हजार रुपए यहां पर चला जाएगा, ठीक है। देन वापस आते हैं, फिर इंटरेस्ट ऑन लोन, ये हमारे लिए एक्सपेंस है, क्योंकि लोन अगर लाइबिलिटी है तो हमने इंटरेस्ट ऑन लोन चुकाया होगा, पैसे दिए होंगे, तो इंटरेस्ट ऑन लोन हमारे लिए एक एक्सपेंस होता है, ठीक है। ये बातें छोटी छोटी मगर मोटी बातें आपको याद रखनी पड़ेंगी, वरना तो फिर trial balance कैसे बनेगा अगर आपको यही नहीं पता होगा तो, है ना। अगर डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा तो इस कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी आपके पास होनी चाहिए, है ना। इंटरेस्ट ऑन लोन है दो हजार रुपए, interest on loan two thousand rupees, ठीक है, डन। आगे बढ़ते हैं, फिर ये भी हो गया। फिर डेटर है चौंतीस, क्रेडिटर है बीस। डेटर यानी कि किसी को आपने सामान उधार पे बेचा, वो बाद में पैसे चुकाएगा, आपके लिए एसेट है, डेबिट बैलेंस। क्रेडिटर यानी आपने किसी से सामान उधार पे लिया, आप बाद में पैसे चुकाओगे, तो ये तो आपके लिए लाइबिलिटी हो गया, ये एसेट हो गया। तो डेटर थर्टी फोर डेबिट साइड में, और हमारे पास जो क्रेडिटर होंगे वो उस साइड चले जाएंगे, तो thirty four thousand debtor क्रेडिटर हमारे पास ट्वेंटी थाउज़ेंड है, क्रेडिटर हमारे पास ट्वेंटी थाउज़ेंड है, जो कि क्रेडिटर है कहाँ, जहाँ पर क्रेडिटर होंगे वहाँ पे हम लिख देंगे, ये रहे क्रेडिटर, है ना, ये रहे क्रेडिटर, टिंग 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 टिंग, यहाँ पे क्रेडिटर करके बीस हजार रुपये आ जाएगा। ठीक है, डन है। इसका आपको नॉलेज होनी चाहिए, अदरवाइज तो फिर मुश्किल हो जाएगी, वरना आपको यूँ टिंग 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 करके बनेगा। इन्वेस्टमेंट चालीस, कैश पंद्रह, है ना, इन्वेस्टमेंट चालीस, कैश पंद्रह, इन्वेस्टमेंट चालीस, यहाँ पे है इन्वेस्टमेंट और कैश पंद्रह। तो इन्वेस्टमेंट भी हमारे लिए एसेट्स होते हैं, हमने कहीं पर पैसे लगाए हैं तो ये हमारे लिए एसेट्स होते हैं चालीस। और कैश तो भैया रोकड़ा हमारे हाथ में, ये तो हमारे लिए है ही, कुछ जो चाहे वो कर सकते हैं कैश से तो। हम्म, तो इन्वेस्टमेंट और कैश भी हमारा हो गया। बचा स्टॉक चौबीस हजार। स्टॉक ये ओपनिंग स्टॉक है, ओपनिंग स्टॉक हमेशा डेबिट बैलेंस होता है, ठीक है, तो चौबीस हजार रुपये आ जाएगा। स्टॉक का बैलेंस कहां पर है, ये रहा, तो यहां पे ये चौबीस हजार रुपये आ जाएंगे, ठीक है। एक एक करके अब आगे बढ़ रहे हैं हम, तो यहां तक पहुंच गए। अब input CGST, input SGST. CGST SGST किस पे लगता है? परचेज पे लगता है। इनपुट है यानी मैंने पे किया होगा, लेकिन because I am the businessman, I am the businessman buddy, है ना। <laughs> मैंने जीएसटी के चैप्टर में आपको पढ़ाया था कि मैंने भैया पे मतलब खरीदते वक्त जीएसटी जो है वो पे किया, तो मेरे लिए वो इनपुट हो गया। अब इसका मुझे सरकार क्रेडिट देती है, या ये कह देना चाहिए सेट ऑफ का ऑप्शन देती है कि अगर मैंने किसी को सामान बेचा, उससे कोई जीएसटी खरीदा, तो ये इनपुट मेरा काम आएगा भाई, है ना। सबका लेगा बदला फैजल। वैसे इनपुट कहता है चिंता मत करो, मैं हूं ना मां, मैं सारा आउटपुट जीएसटी सेट ऑफ कर दूंगा, तो ये सेट ऑफ करता है। यानी इनपुट आपके लिए एक क्या है, एसेट है। ये आपको पता होना चाहिए। जीएसटी का लेक्चर नहीं देखा, देखिए, क्योंकि वहां मैंने बता रखा है, है ना। तो इनपुट सीजीएसटी और इनपुट एसजीएसटी दोनों ही आपके लिए क्या हो जाएंगे, एसेट्स होंगे। अगर आईजीएसटी है तो वो भी एसेट्स हैं, तो भैया ये भी हमारे लिए एसेट्स है। आईजीएसटी मतलब कि आउटसाइड ऑफ द स्टेट अगर आपने सामान खरीदा है तो, है ना, वहां से खरीदा, इनपुट मतलब खरीदते वक्त ही होगा, है ना, आउटपुट मत बोल देना कि बेचा, ठीक है। तो सीजीएसटी तीन, तीन और दो, तो इनपुट वाला देख लेते हैं। इनपुट ये रहा सीजीएसटी हमारे पास, यानी कि इसके डेबिट बैलेंस होंगे, एसेट्स है ना हमारे पास, तो तीन हजार, तीन हजार और दो हजार, ठीक है, ये हो गया। देन उसके बाद यहाँ पे तो लगभग सारी साइड शायद कंप्लीट हो गई है। अब कौन सा बचा, ये हो गया हमारे पास। अब output, output CGST, output SGST और आउटपुट आईजीएसटी। ध्यान रखिएगा आउटपुट का बेसिक मतलब क्या होता है कि हमने सामान बेचा तो वहां से टैक्स कलेक्ट किया। अब टैक्स जो भी कलेक्ट किया वो हमको गवर्नमेंट को देना पड़ेगा, गवर्नमेंट को देना पड़ेगा, तो हमारे लिए कहीं ना कहीं वो लाइबिलिटी होता है। वैसे भी सेल्स की साइड आता है क्रेडिट साइड, तो सेल्स अगर क्रेडिट साइड है तो ये भी क्रेडिट साइड ही जाएगा। अगर आप ऐसे याद रख पाए तो भी ठीक है, है ना। बेसिकली मैंने आपको बता दिया, तो ढाई ढाई साढ़े तीन, तो ढाई ढाई साढ़े तीन, तो ये यहां पर आ जाएगा। सेल्स के 105 नहीं लिखेगा मैंने, सेल्स, अच्छा सेल्स यहां लिखा हुआ है 105, ठीक है, ओके।
ढाई ढाई और साढ़े तीन, ठीक है। सिंपल है ना, बहुत ही स्मूथ गोइंग है, कोई इसमें टफ चीज नहीं है। ओके चलिए ठीक है। अब उसके बाद लास्ट में बचता है स्टॉक। ये जो स्टॉक है ये क्लोजिंग स्टॉक है, नॉट एडजस्टेड। इसको मैं करता हूं ब्लू ब्लू ब्लू। एक्चुअली क्या होता है, नॉर्मली क्वेश्चंस में क्लोजिंग स्टॉक हमेशा बाहर रहता है। क्लोजिंग स्टॉक हमेशा क्या रहता है, बाहर रहता है trial balance के, तो इसको trial balance में नहीं लिया जाता। अगर यहां लिखा हुआ है नॉट एडजस्टेड तो वैसे भी हमें पता है कि भाई एडजस्टेड नहीं है तो बाहर होगा। अब भैया इसको बाहर क्यों लिया जाता है, क्या लॉजिक है इसके पीछे? तो आप देखेंगे तो परचेज होता है, ठीक है। परचेज करने के बाद हम क्या करते हैं, उस सामान को वर्क इन प्रोग्रेस करते हैं, फिर फिनिश गुड्स में बदलते हैं, और अगर हम ना बेच पाए तो वही क्लोजिंग स्टॉक होता है ना। तो अगर आप देखेंगे तो क्लोजिंग स्टॉक जो है वो ओपनिंग स्टॉक और परचेज के हिस्से का ही पार्ट होता है, है ना। जो प्रीवियस ईयर का बच गया, जो इस साल खरीदा उसी का टोटल, फिर उसमें से जो नहीं बचा वो क्लोजिंग स्टॉक होता है। तो अगर इसको आप देखे जाए तो उसकी टोटलिंग में ही हो रहा होता है, तो इसलिए इसको हम बाहर लिखते हैं। अगर कभी इन्होंने बोला कि भाई क्लोजिंग स्टॉक लिखा हुआ है तो वो परचेज के अंदर एडजस्टेड माना जाता है, इसीलिए क्लोजिंग स्टॉक यहां पर अलग से नहीं दिखाते, इसको हम बाहर रखते हैं, क्योंकि अगर हम उसको दिखाएंगे तो इसका मतलब है कि उसमें एडजस्टेड हो चुका है, तो इसको नॉर्मली हमेशा हम बाहर पर रखते हैं, ठीक है। अगर क्वेश्चन ने कभी कह दिया कि एडजस्टेड है तो हम मानेंगे कि वो परचेज में से एडजस्टेड है, तब ऐसे केस में इसको अंदर लिखा जा सकता है, ठीक है। चलिए ओके भैया जी, तो अब क्लोजिंग स्टॉक तो बाहर लिखेंगे। एक इसका नोट भी है, तो देखिए closing stock will not appear in trial balance as it is represents goods purchased but a part not yet sold, क्योंकि ये परचेज का पार्ट है जो अभी बिका नहीं है। Since purchase is already included in the trial balance so there is no need to adjust closing stock further, क्योंकि परचेज का पार्ट ही है तो उसमें एक्स्ट्रा ऐड करने की जरूरत नहीं है, अदरवाइज तो वो इनकम एक्स्ट्रा दिखाई देने लग जाएगी, ठीक है, समझ गए। तो इसीलिए ये बाहर रखा जाता है। अब हमने ये बना लिया, अब क्या करना है भैया, अब इनकी टोटलिंग करनी है। तो देखिए 80 और 2 82, 82 और 5 87 और 1 187, 187 और 1 188, 188 और 5, 188 और 5 193, 193 और 20, 193, 113, 113 और 4, 117 और 3, 120, 121, 121 और 20, 141 और एक 500, यानी कि 141 500 होना चाहिए टोटल, ठीक है। अब लेट्स सी देखते हैं यहां पे कितना है, तो 2 और 34 36, 36 और 40, 36 और 40 76, 76 और 15, 76 और 15 यानी कि 91, 91 और 4 95, 95 और 20 115, 115 हो गए, ठीक है भैया जी। 115 और 70 185, 115 और 70 185, 2 और 1 3, 188, फिर तीन तीन और आठ, वन एटी एट में आठ जोड़ दो, वन एटी एट में आठ जोड़ेंगे तो नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सिक्स में दो जोड़ दिया नाइन्टी एट, नाइन्टी एट में ट्वेंटी जोड़ेंगे एक सौ अट्ठारह, एक सौ अट्ठारह में ट्वेंटी और जोड़ेंगे तो एक सौ अठारह, एक सौ अड़तीस, एक सौ अड़तीस में तीन जोड़ेंगे एक सौ इकतालीस और पाँच सौ, यानी कि वन फोर्टी वन फाइव हंड्रेड। तो ये आ गया वन फोर्टी वन फाइव हंड्रेड, यानी कि बराबर आ गया ये, है ना। बस तो फिर इस तरीके से ये क्वेश्चन होता है। देख लीजिए इसमें कहीं कोई आपको दिक्कत तो नहीं आ रही है ना, सब कुछ सही लग रहा है, है ना। चलो फिर एक बड़ा सा क्वेश्चन और कर लेते हैं। देखिए मैं अभी साइड हट जाता हूं ताकि आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। जिन जिन को ये क्वेश्चन बन रहा है या समझ में आ रहा है तो वो प्लीज क्वेश्चन करना स्टार्ट कर दीजिए, है ना। फिर हम तो आगे बढ़ ही रहे हैं, हम तो इसको सॉल्व करेंगे ही, ठीक है, ताकि आपका कॉन्फिडेंस बढ़ सके। नॉर्मली बुक से ही लिया गया है, ऐसा कुछ खास इसमें है नहीं चेंजेस, तो आपको ये बन जाना चाहिए, पर ये समझाने के लिए है, इसलिए प्लीज इस पर आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। यूट्यूब पे आप स्क्रीनशॉट ले ही सकते हैं। अब स्टार्ट करते हैं, तो चलिए फिर आप लोग भी कीजिए, हम भी करते हैं। Now from the following transactions pass necessary journal entry in the books of Mohan and company, post them to the ledger and prepare trial balance. यानी ledger भी बनाना है, trial balance भी बनाना है। हम यहाँ पे जर्नल एंट्री भी करेंगे ताकि आपको एक रिवीजन मिल जाए और आपका वो जो पूरा होता है ना, हम कहते हैं क्रोनोलॉजी को जरा समझिए ना यार, तो वो भी पूरा समझ में आपको आ जाए, ये भी तो इंपॉर्टेंट है। तो देखिए 2022 जनवरी 1, Mohan started business with cash. Mohan ji ने स्टार्ट किया किसके थ्रू? बिजनेस करना कैश के थ्रू। एंट्री क्या होगी जल्दी से बताइए, मुझे उम्मीद है आपने कह दिया होगा कैश टू मोहन जी सत्तर हजार रुपए। Very good. Purchase goods for rupees twenty five thousand plus CGST SGST छह परसेंट, यानी कि परचेज किया है, बहुत ही सिंपल है, परचेज है भैया, लेकिन परचेज पे सीजीएसटी एसजीएसटी लग रहा है तो भैया इनपुट वर्ड आएगा, तो purchase debit input CGST input SGST तीनों डेबिट टू, क्योंकि यहां पर हमसे कहा गया परचेज गुड्स फॉर रुपीज, तो हम मानेंगे कि कैश में हो गया होगा, है ना, फॉर रुपीज बोला गया है तो, और हमें किसी का नाम भी गिवन नहीं है तो हम ये कैसे समझें, है ना, नाम होता तो फिर हम सोचते कि हाँ हो सकता है उधार पे लिया हो। तो परचेज टू कैश, लेकिन इनपुट सीजीएसटी इनपुट एसजीएसटी भी डेबिट होगी, तो एंट्री हो जाएगी पूरी, purchase account debit, input CGST account debit, input SGST account debit to cash, है ना, परसेंटेज निकालेंगे अपन। तो चलिए फिर इन दोनों की एंट्री कर देते हैं तुरंत से। तो देखिए यहां पर, यहां पे हमारे जाएंगे सत्तर हजार रुपए, यहां पे भी हमारे जाएंगे सत्तर हजार रुपए, यहां पे परचेज में आ जाएगा पच्चीस हजार रुपए। आपको साथ साथ एंट्री बोलनी है, पच्चीस हजार पे छह परसेंट निकालिए तो जीरो कटा, पंद्रह सौ हो रहा है क्या, हम्म, छह पंचा तीन, हाँ पंद्रह सौ हो रहा है, ठीक है। ये दो जीरो कट गया ना, तो जीरो छः पाँच का तीस का जीरो कैरी तीन, बारह दूनी, छः दूनी बारह और तीन यानी पंद्रह सौ, पंद्रह सौ, पच्चीस में तीन हजार जोड़े तो ये अट्ठाईस हजार हो गया।
ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं हुई। अब थर्ड एंट्री पे चलते हैं। थर्ड एंट्री कहता है sold goods for rupees thirty thousand plus CGST SGST, यानी कि इस बार क्या होगा, सोल्ड यानी कैश रिसीव, तो cash to sales to CGST, output वाला टू आउटपुट एसजीएसटी, है ना। देखिए एंट्री, तो कैश डेबिट हो गया, यहाँ पे कैश क्रेडिट था, सेल्स आउटपुट आउटपुट, है ना। हमने कैश जो सेल्स किया है वो कितने से किया है, तीस हजार से किया है, तो तीस हजार आ जाएगा सेल्स में हमारे। फिर छह परसेंट इस पे तो सिंपल है, अठारह सौ और अठारह सौ। ओहो, बड़े पेन में यही प्रॉब्लम है, छोटा कॉमा लगता ही नहीं है, बड़ा कॉमा लग जाता है। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, इरेजर भी तो है, उनकी मदद ले लेंगे, है ना। तो ये हो गया अठारह सौ अठारह सौ। इरेजर हमारा कितना अच्छा दोस्त है, इसलिए हमेशा दोस्ती उनसे रखिए जो कि कभी आपके भी काम आ सके और आप भी उनके काम आ सके। सिर्फ ये नहीं कि <laughs> वही हमारे काम आ रहे हैं, अदरवाइज ऐसे दोस्ती नहीं चलते भैया, <laughs> है ना। तो देखिए पेन किसकी दोस्ती इरेजर के साथ है, पता है कि मैं गलती करूंगा तो इरेजर आ जाएगा मिटाने के लिए, है ना। और अगर मुझे खरीदा जाएगा तो इरेजर को साथ में ही खरीदा जाएगा। तो यही तो दोस्ती है, दोनों साथ में बढ़ रहे हैं। <laughs> ठीक है, देखा, फील करो कॉमर्स, हर जगह फील आ जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारे पास है थर्ड एंट्री, पांच तारीख होगी, तारीखें सही है, एक दो, हाँ ठीक है ना। परचेज गुड्स, अगर डेट वेट इधर उधर हो तो प्लीज थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिएगा, देख लीजिएगा, है ना। Purchase goods from Sohan, Sohan से किया है अट्ठारह हजार रुपए प्लस आईजीएसटी बारह परसेंट, तो हमने कहा ओके कर देते हैं। सिंपल है, ये परचेज है पर आईजीएसटी बोला है तो इस बार इनपुट आईजीएसटी होगा, सीजीएसटी एसजीएसटी नहीं होगा। अगर यहां पे स्टेट बता दिया होता तो स्टेट अगर दूसरा होगा तो यहां पर माइंड अलर्टनेस का ध्यान रखना है कि वहां आईजीएसटी लगेगा। हमने सब्सिडरी बुक में इसके क्वेश्चंस किए हुए हैं, ध्यान रखिएगा। Then sold goods to Ramesh for rupees twenty thousand plus CGST and SGST, हमने कहा ओके, हमने कर दिया भैया जी इनको भी। तो सोल्ड गुड्स रमेश है और परचेज गुड्स फ्रॉम सोहन है, तो हमने कहा ओके एंट्री करते हैं इनकी। तो देखिए परचेज गुड्स फ्रॉम सोहन, हमारे पास वैल्यू थी अठारह हजार, अठारह हजार पे, एक मिनट क्या खुल गया, हाँ अठारह हजार पे बारह परसेंट लगा देंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा परचेज अठारह हजार, ठीक है। देन इस पे बारह परसेंट लगेगा तो ये दो जीरो कटे, बारह जीरो तो जीरो, बारह आठ एक सौ आठ, बारह आठ नाइन्टी सिक्स हुआ ना, नाइन्टी सिक्स का जीरो, नाइन्टी सिक्स का सिक्स कैरी नाइन, और बारह इक्कम बारह और नाइन यानी कि टू वन सिक्स जीरो है ना, टू वन सिक्स जीरो हुआ। वेरी सिंपल। अगर आप वैसे नहीं तो ऐसे भी करेंगे तो one zero eight, one zero eight आएगा तो टू वन सिक्स जीरो ही हो जाएगा। फिर इसकी टोटलिंग करेंगे तो ट्वेंटी वन सिक्सटी यहाँ पर चला जाएगा सोहन जी के अकाउंट में, ठीक है। यहाँ पे सोहन जी का नाम लिखा हुआ था इसलिए सोहन आया। बेसिक बेसिक डिफरेंस देखिए, कहीं कुछ नहीं था तो कैश वर्ड आ रहा था, है ना, क्योंकि फिर हमने कैश में ही किया होगा, एजम्पशन है। अगर नाम आ गया तो इसका मतलब कि हमने उधार पे लिया है। जब तक इन कैश वर्ड ना लिखा हो तब तक आप नहीं मानेंगे फिर, है ना, अदरवाइज आप कैश में मानते हैं। फिर रमेश जी को सेल्स हुआ है, सेल हमने किया है इनको बीस हजार रुपये में, C G S T S G S T अलग अलग, तो देखिए इनकी तो एंट्री अलग अलग होगी। तो देख लीजिए हमारे पास सेल्स में बीस हजार रुपये गए, C G S T S T छः परसेंट है, ये तो सिंपल ही हो गया, बारह सौ, ये भी हो गया बारह सौ, यानी कि टोटल हमारे पास चौबीस दो सौ हमारे पास रमेश जी के पास आ जाएँगे पैसे। बाईस, ओहो टोटलिंग गलत है ये, बाईस चार सौ, ठीक है, बाईस चार सौ होंगे, है ना, बाईस चार सौ रमेश जी के में। अब आती है बारी, अब हमने क्या किया है, कैश पेड टू सोहन। अब कैश पेड टू सोहन लिखा हुआ है बीस एक सौ साठ, तो हमें देखना पड़ेगा भाई सोहन जी का था कितना, तो बीस एक सौ साठ ही था, हमने पूरा पेमेंट किया, सोहन जी को टाटा बाय बाय कर दो। तो एंट्री क्या होगी, सोहन टू कैश, हमने पे किया है, सोहन जी को पे किया है, तो सोहन जी क्रेडिटर थे, अब क्रेडिटर कम हो जाएँगे, तो डेबिट साइड कैश हमारी जेब से चला गया है ना, तो कैश भी कम हो रहा है, तो कैश क्रेडिट साइड और सोहन जी डेबिट साइड है ना, डेबिट साइड होंगे सोहन जी। तो बस फिर यहां पर two zero one six zero, two zero one six zero, अगर किसी ने यहाँ टोटलिंग गलत की हो <laughs> तो वो पहचान भी सकता है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। Then cash received from Ramesh, Ramesh ji से हमें कैश रिसीव हुआ है, रमेश जी को हमने सोल्ड गुड्स किया था, हमें याद है, तो बाईस चार सौ ही रिसीव हुए हैं, हमने कहा ओके इतने का ही किया था, तो बाईस चार सौ की एंट्री। अब कैश हमारे पास आएगा है ना, और रमेश जी जो हमारे डेटर थे कम हो जाएंगे, तो Ramesh ji credit side cash आएगा, कैश बढ़ेगा, एसेट बढ़ता है तो डेबिट साइड, तो एंट्री हमारी हो जाएगी कैश टू रमेश, है ना, बाईस चार सौ, यहां तो कोई दिक्कत नहीं है, बाईस चार सौ, यहां तो कोई दिक्कत नहीं है। Then उसके बाद फिर आती है हमारे पास purchase goods for cash from Sohan rupees उन्नीस हजार प्लस। अब देखिए यहां पे साफ साफ लिखा है परचेज गुड्स फ्रॉम सोहन है, पर फॉर कैश भी वर्ड है, अगर फॉर कैश वर्ड है तो कैश ही आएगा। यही छोटी छोटी चीजें कंफ्यूज करती है आदमी को। यहां पर आपको डेटर वर्ड नहीं लिखना होगा क्योंकि यहां पर कुछ भी बोला हुआ नहीं है, फॉर रुपीस बोला हुआ तो हम मानेंगे कि कैश में किया हुआ है। लेकिन अगर फॉर रुपीस लिखने के बाद है ना परचेज गुड्स फ्रॉम सोहन लिखा हुआ है फॉर रुपीस, तो सोहन भी लिखा हुआ तो हम मानेंगे कि यह उधार पर है। पर अब लिखा हुआ है क्या, फॉर कैश फ्रॉम सोहन, तो कैश में है ये तो कंफर्म है, फ्रॉम सोहन कंफ्यूजन वाला पॉइंट देने के लिए दिया हुआ है, तो कैश ही से एंट्री होगी। यही छोटी छोटी बारीकी आपको ध्यान रखना है ना। उन्नीस हजार प्लस सीजीएसटी और एसजीएसटी छह परसेंट ईच, हमने कहा ओके कर देंगे। विड्रॉ फॉर पर्सनल यूज यानी ड्राइंग्स हैं, पर्सनल यूज के लिए विड्रॉ किया गया है, क्या ये हमें बताया नहीं गया तो हम मान लेंगे कैश, है ना, या फिर आप गुड्स भी मान सकते हो। ऐसे केस में यहाँ कुछ है नहीं, पर ऑलवेज रिमेंबर कि यहाँ पे रुपीस की बात की जाए तो रुपीस ही मान सकते हैं, ठीक है। तो अब बढ़ते हैं आगे, एंट्री करते हैं। तो ये देखिए ड्राइंग टू कैश हो गया। परचेज करना है हमें उन्नीस हजार रुपए से और इस पे हमें छः छः परसेंट निकालना है, तो छः परसेंट आ जाएगा, दो जीरो तो कट गए, जीरो नाइन सिक्स फिफ्टी फोर का फोर कैरी फाइव, ग्यारह सौ चालीस, ग्यारह सौ चालीस, है ना, ठीक है, सिंपल है। तो उन्नीस और एक एक इक्कीस, इक्कीस दो सौ अस्सी हो जाएगा। ये तो हमारे पास पंद्रह सौ का था, क्योंकि हमें गुड्स लिखा हुआ नहीं है तो हम इसको हमेशा कैश ही मानेंगे, ये मैंने आपको बता भी दिया था। छोटी छोटी मगर मोटी बातों पे ये ध्यान दीजिएगा। मुझे लगता है यहाँ मैं थोड़ा ब्लू भी कर दूं ताकि हमारे कॉमेंट्स को याद रखें। फॉर रुपीज, ठीक है, फ्रॉम सोहन, तो ये वाला इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर ये वाला इंपॉर्टेंट है, ये वाला इंपॉर्टेंट यहाँ पर नहीं है। और जब ऐसे केस में फॉर कैश अगर लिख दिया है क्लियरली, अगर यहाँ भी फॉर कैश लिखा होता तो कैश ही आता, ये इंपॉर्टेंट है तो यहाँ पे टिक, ये फिर इंपॉर्टेंट नहीं है, ये बात का आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। ओके, पंद्रह सौ हो गया। Now purchase goods from Dinesh rupees सत्रह हजार प्लस आईजीएसटी, आईजीएसटी बारह परसेंट है, हमने दिनेश जी से परचेज किया है सत्रह हजार रुपए। हमने कहा ओके, तो ये तो भैया परचेज है, परचेज है हमारा, यानी कि परचेज, फिर आईजीएसटी वर्ड है तो आईजीएसटी लगेगा। इसमें हमारा सीजीएसटी आईजीएसटी था, ऊपर तो चला गया, आईजीएसटी में बारह परसेंट, यानी कि परचेज टू आई परचेज आईजीएसटी दोनों डेबिट हो जाएंगे। अमाउंट कलर बदलना पड़ जाएगा, वाइट कलर है ना, हाँ वाइट कलर है तो ठीक है। परचेज है हमारे पास कितना था, सत्रह हज़ार। ओके, तो बस इसमें थोड़ी सी कैलकुलेशन का चक्कर है, बाकी तो क्या ही है। सत्रह हज़ार, बारह परसेंट लगाएंगे, दो जीरो कट गया, जीरो, बारह सात चौरासी का चार कैरी आठ, बारह इक्कम बारह, तो टू जीरो फोर जीरो, इनका टोटल आ जाएगा उन्नीस जीरो चालीस, ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। ओके भैया जी, उसके बाद हमने यहाँ पर जो परचेज किया उसकी भी एंट्री हो गई, यानी ये भी एंट्री हो गई, ये भी एंट्री हो गई। देन उसके बाद कैश पेड टू दिनेश, अब यहाँ पे लिखा हुआ है cash paid to Dinesh and discount allowed, यानी कि ये दोनों एंट्रियां साथ में हैं, कैश पेड टू दिनेश और डिस्काउंट अलाउड। अगर हम इसको करते हैं तो ये उन्नीस चालीस आता है, इतना ही था क्या? हाँ उन्नीस चालीस आता है। तो अब देखिए यहां पर उसने हमसे कह दिया है कि जब हमने पे किया है ना, हमने इनको पे किया है, तो पे करने का मतलब है कि हमको फायदा हुआ डिस्काउंट का, तो डिस्काउंट हमारे लिए रिसीव्ड है। दिनेश जी के टोटल पैसे कितने थे, उन्नीस जीरो फोर्टी है ना, उन्नीस जीरो फोर्टी, तो वो तो दिनेश जी अब खत्म होंगे, तो दिनेश जी क्रेडिटर की लिस्ट से कहां जाएंगे, ऊपर हटेंगे, मतलब हट जाएंगे। तो क्रेडिटर हमारे पास क्रेडिट साइड पे था, जब हट रहा होता है तो डेबिट साइड पे करना पड़ता है, है ना, तो डेबिट साइड पे तो हमारे पास दिनेश जी आ जाएंगे। कैश हमारी जेब से जाएगा, यानी कि कैश हमारा डाउन हो रहा है। कैश अगर हमारा डाउन हो रहा है दैट मींस कि कैश क्रेडिट साइड पे जाएगा। डिस्काउंट हमें रिसीव हो रहा है तो हमारे लिए इनकम है, तो वो भी क्रेडिट साइड पर जाएगी। तो बस फिर कुछ नहीं करना, यहां पर एंट्री करनी है। एंट्री है दिनेश जी को डेबिट करेंगे हम उन्नीस सौ चालीस से, तो उन मतलब उन्नीस हज़ार जीरो फोर्टी, और हमारे पास अठारह हज़ार पाँच सौ हमारी जेब से जाएगा, तो अठारह हज़ार पाँच सौ और पाँच सौ चालीस का हमको डिस्काउंट रिसीव हो जाएगा, तो डिस्काउंट रिसीवेबल में आ जाएगा। देन सैलरी टू कैश, ये तो सैलरी पेमेंट की एंट्री है, यहाँ तो कोई दिक्कत आपको है नहीं। सैलरी पेड की है फाइव थाउजेंड रुपीज़, तो लो भैया जी यहाँ फाइव थाउजेंड फाइव थाउजेंड लिख देंगे।
ठीक है, अब यहाँ कोई दिक्कत नहीं होती है। एंट्रीज तो अब आप महा महाज्ञानी हो चुके होंगे एंट्रीज के, मुझे उम्मीद है। अब दिक्कत कहाँ है ledger में, क्योंकि नई बात है, तो इसको थोड़ा ध्यान से देखिए। यहाँ पे कुछ नहीं करना है आपको, ledger में जितने नए नाम आएंगे उतने लेजर्स खुलेंगे, जितने नए नाम आएंगे उतने लेजर्स खुलेंगे, इतनी सी बात है। तो सबसे पहले अगर हम एंट्री देखें तो कैपिटल की एक ही एंट्री थी, तो कैपिटल का तो नॉर्मल ledger है, वो तो कोई दिक्कत नहीं है, जो बैलेंस है वही है। पर कैश की बहुत सारी एंट्रीज हैं, तो कैश से ledger में ट्रांसफर करने के तीन तरीके होते हैं। जर्नल एंट्री से किसी भी चीज को अगर ledger में ट्रांसफर करना है तो तीन तरीके हैं। पहला तरीका मैं आपको बता देता हूं, प्लीज ध्यान से सुनिएगा। पहला तरीका, मैं किसका ledger बनाने वाला हूं? कैश का ledger बनाने वाला हूं, ठीक है। जर्नल एंट्री में जब हम रूल पढ़ते हैं ना, रूल हम बहुत प्यार से पढ़ते हैं, बस इसमें थोड़ा सा समझने वाली बात है। एसेट्स एक्सपेंस बढ़ते वक्त डेबिट, ठीक है, और घटते वक्त क्रेडिट, है ना, ये हमको रूल पता है सबको। ऐसे ही कैपिटल लायबिलिटी या रिसिप्ट बढ़ते वक्त क्रेडिट, घटते वक्त डेबिट, ये हम सबको पता है, ये सब रट लेते हैं, मुझे उम्मीद है। अगर ये भी नहीं पता तो भाई साहब क्या कर रहे हो दादा, <laughs> है ना। तो मुझे उम्मीद है कि आप यहाँ पर आ गए होंगे। अब देखिए एसेट्स और एक्सपेंस बढ़ते हैं तो डेबिट का मतलब होता है जब हम जर्नल एंट्री पे होते हैं ना तो उन्हीं का नाम डेबिट हो रहा होता है, यानी कि कैश ही डेबिट होगा, एक्सपेंस ही डेबिट होगा, सैलरी ही डेबिट होगा, मतलब एक्सपेंस का जो नाम हो गया या फर्नीचर का जो नाम हो गया वही डेबिट में जाएगा। कॉन्सेप्ट यही है, ledger में भी कॉन्सेप्ट यही है। बस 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 दिक्कत यह है कि अगर मैं कैश अकाउंट बना रहा हूं तो उससे रिलेटेड आइटम डेबिट होगा। नाम किसका आएगा? उससे रिलेटेड आइटम का। डेबिट साइड पे नाम किसका आएगा? उससे रिलेटेड आइटम का। जैसे कि मैंने एंट्री की है कैश टू कैपिटल, एंट्री क्या की है? कैश टू कैपिटल। तो यानी कि अगर मैं कैश का ledger अकाउंट बनाऊंगा या कैश बुक बनाऊंगा तो भैया ये कैश है, डेबिट साइड है, तो कैश के डेबिट साइड जाएगा क्या? जो उससे रिलेटेड है, यानी कि कैपिटल अकाउंट। ये पहला तरीका। तो मैं इसको पहले ट्रांसफर कर देता हूं, ठीक है। कितना? सत्तर था, अस्सी था, सत्तर हजार है, ठीक है। तो ये देखिए यहां पे कैपिटल अकाउंट अमाउंट में चला जाएगा आपके अस्सी, सत्तर हजार बोला ना, सत्तर हजार, ठीक है। यहां पे क्या चला जाएगा? सत्तर हजार। ये पहला तरीका हो गया, ठीक है, सत्तर हजार। दूसरा तरीका कि जिसका ledger अकाउंट बना रहे हैं उसे छोड़ दो, जिसका आप ledger अकाउंट बना रहे हो उसको छोड़ दो भैया, क्योंकि अपने मियां मिट्ठू नहीं होते बाबा, नहीं होते। तो अपने मियां मतलब खुद ही खुद में तारीफ नहीं करनी, तो खुद ही खुद ही के अकाउंट में नहीं जाना, सीधा सा पॉइंट है। तो क्या जाएगा? अपोजिट साइड वाली चीज जो उससे रिलेटेड है, ध्यान रखिएगा अपोजिट वाली साइड जो उससे रिलेटेड है। तो कैपिटल अकाउंट है, कैपिटल अकाउंट यहां पे क्रेडिट में है, तो बस कुछ नहीं करना है, जो चीज़ क्रेडिट में वो उसके डेबिट में भेज दो। क्या कर दो? जो चीज़ उसके क्रेडिट में वो उसके डेबिट में भेज दो। ठीक है, ये दूसरा तरीका है। तो भैया जी ये कहाँ जाएगा? डेबिट साइड जाएगा। तो देखिए ये डेबिट साइड आ गया। ठीक है, तीसरा तरीका, आपको पता होना चाहिए कि ledger अकाउंट में ये वाली साइड टू साइड होती है, ये वाली साइड बाय साइड होती है। क्या? ledger अकाउंट में डेबिट साइड टू वाली साइड होती है और क्रेडिट साइड बाय वाली साइड होती है, चाहे अकाउंट किसी का भी हो। ऐसा नहीं कि अगर मान लो लाइबिलिटी का होगा तो टू इस साइड चला जाएगा, बाई साइड नहीं, फॉर्मेट यही रहेगा, टू इस साइड है, बाय इस साइड है, चाहे अकाउंट किसी का भी हो, किसी भी नेचर का हो। ठीक है, दो हमने समझ लिया। अब थर्ड, थर्ड में कुछ नहीं करना, जब आप एंट्री पढ़ रहे होते तो उसको ध्यान से पढ़िए। Cash account debit to capital account, तो टू वाली साइड कौन सी है? डेबिट साइड है। कैश कैपिटल से रिलेटेड है, हाँ है भैया, तो जहाँ पर टू है वहीं पर भेज दो। तो टू कहाँ पर है? ledger में टू डेबिट साइड पर है। तो ये तीन तरीके हैं जो आपको याद रहे, याद कर लीजिए। ledger में बस पोस्टिंग होनी है और कुछ नहीं होना जनरल एंट्री के बाद, बस टिंग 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 टिंग, बस इतना ही है। अब टिंग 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 बोले तो कैश अकाउंट डेबिट है भैया, कैश कैपिटल के साथ है भैया, कैश में खुद का नाम नहीं आएगा भैया, कैपिटल को भेज दो, कहां भेज दो? कैश के डेबिट साइड भेज दो। ये पहला तरीका था हमारा, तो कैश के डेबिट साइड भेज दिया मैंने। भैया कैश अकाउंट बना रहे हैं, कैश को छिपा दो, बचा क्या? कैपिटल कहां है? जनरल एंट्री में क्रेडिट साइड है, कैश अकाउंट में वो डेबिट साइड जाएगा। क्यों? क्योंकि अपने मुंह मियां मिट्ठू नहीं बनते, तो कैश अकाउंट में जाहिर सी बात है कैपिटल का नाम आएगा, वो उससे रिलेटेड है इसीलिए। ठीक है, तीसरा तरीका भैया एंट्री कैश टू कैपिटल है, टू ledger में कैश का टू साइड जो है डेबिट साइड होता है, तो वहां पे टू कैपिटल लिख दो। सिंपल सा पॉइंट है। क्यों? क्योंकि अपने मुंह मियां मिट्ठू नहीं बनते तो कैश तो आएगा ही नहीं। तो तीन तरीके में से जो आपको याद रह जाए बहुत बढ़िया है। ओके, चलो अब क्या करना, बस ट्रांसफर ट्रांसफर करना, तो खेलते हैं ट्रांसफर ट्रांसफर। चलिए ये हो गया। अब इसमें देखिए कैश की एंट्रीज हैं क्या? हाँ हैं। तो 25, 15 और 15 सब कहां पर हैं? ये बाय वाली साइड होती है, याद रखिएगा। जनरल एंट्री को जो पूरा पढ़ने का तरीका होता था वो होता था by cash account debit to capital account credit, पर बाय और क्रेडिट नहीं लिखते हैं, है ना, ये आपको पता होना चाहिए। फिर ये तीनों जी हमारे पास कहाँ हैं? डेबिट साइड है, तीनों ही कैश से रिलेटेड हैं, क्रेडिट साइड पे एक ही आइटम है, यानी कि तीनों के तीनों जाएंगे कैश अकाउंट में, पर ये बाय की साइड है भैया, कैश अकाउंट के बाय साइड भेजो। मैंने कहा ओके, बाय साइड कौन सी है? क्रेडिट साइड। हाँ समझ रहे हैं। तो ये देखिए बाय परचेज इनपुट एसजीएसटी और सीजीएसटी कितना था? 20 था, बाय 25 था, 25। तो यहाँ पे आ जाएगा अपना, यहाँ पे नहीं, यहाँ पे पच्चीस हजार, पंद्रह सौ और पंद्रह सौ। ठीक है, ठीक है, कोई शक, कोई डाउट? मुझे उम्मीद है आप कह रहे होंगे नहीं नहीं नहीं, और मैं कहूंगा ओके ओके ओके। अब उसके बाद कौन सी एंट्री थी? थर्ड एंट्री, सोल्ड गुड्स। तो हमारे पास अब तो यहीं से सीधा स्टार्ट करते हैं, कैश डेबिट है, यानी कि ये सारी चीजें क्रेडिट में जाएंगी। कितनी? तैंतीस, अठारह सौ, अठारह सौ। तो हमने कहा ओके, तो ये देखिए यहां पर आ जाएंगी। सेल्स में हमारे पास आएगा तीस हज़ार, अट्ठारह सौ जाएगा आउटपुट वाले में, अठारह सौ जाएगा आउटपुट वाले में। ठीक है, बस इतना ही करना है। ओके, अब भैया जी कैश तो है नहीं यहाँ पर, तो ख़त्म। यहाँ पर कैश है नहीं, नहीं आएगी एंट्री। यहाँ पर कैश नहीं है, नहीं आएगी एंट्री। यहाँ पर कैश नहीं है, नहीं आएगी एंट्री। सोहन टू कैश, यहाँ पे एंट्री है सोहन टू कैश, सोहन बाय वाली साइड पे है। देखा जाए तो यहाँ पर डेबिट है, लेकिन हमको कहाँ ध्यान देना है, कैश अकाउंट पे। कैश अकाउंट में बाय वाली साइड पे सोहन जी जाएंगे, या फिर अगर सोहन डेबिट में है तो कैश अकाउंट में क्रेडिट में जाएंगे, उल्टा कर देना है, यही ध्यान रखना है। तो टू जीरो वन सिक्स, तो सोहन जी आ गए टू जीरो वन सिक्स जीरो के लिए, ठीक है। देन उसके बाद आगे बढ़ते हैं, सोहन जी का काम खत्म हो गया, यहाँ तक हम आ चुके हैं। फिर कैश टू रमेश, यानी कि हमें यहाँ पे पैसा रिसीव हुआ है, cash to Ramesh, to Ramesh हैं, टू साइड पर जाएंगे, कितना, बाईस चार सौ, तो टू साइड आ जाओ, ये रहा टू साइड बाईस चार सौ, ठीक है, डन। अब देखते हैं यहाँ पर कैश है परचेज का उन्नीस एक चालीस ग्यारह चालीस ग्यारह चालीस, तो उन्नीस सोहन जी के पैसे आ गए, ये रहा उन्नीस हजार ग्यारह चालीस ग्यारह चालीस, बस खत्म। और क्या चाहिए बताओ, और क्या ही मांगता है बिड़ू। ड्राइंग टू कैश, तो ड्राइंग टू कैश यानी ड्राइंग हमारा बाय वाली साइड पे है, तो ये बाय वाली साइड पे आ जाएगा, ठीक है, डन। बस अब कुछ नहीं करना, एंट्री एक बार अपन ने कर ली, इसीलिए तो कंप्यूटर बनाए गए कि भाई ये सब झंझट वाले काम खत्म किए जाएं। अब हम यहाँ जाते हैं, यहाँ पर है नहीं, यहाँ पर है। अब देखिए यहाँ देखिए, यहाँ देखिए टू कैश, यानी दिनेश जी रिलेटेड तो है कैश से, पर कैश का अमाउंट है अट्ठारह पांच सौ, कैश का अमाउंट है अट्ठारह पांच सौ, यानी कि कैश का रिलेशन सिर्फ अट्ठारह पांच सौ से है, बाकी का रिलेशन डिस्काउंट से है, तो अमाउंट सिर्फ अट्ठारह पांच सौ जाएगा। पर दिनेश जी किस साइड पर हैं, बाय साइड पर हैं, तो भैया जी कैश अकाउंट के बाय साइड पे चलो और दिनेश जी को लिखो। मैंने कहा ओके, कितना लिखें, अट्ठारह पांच सौ। याद क्या रखना है, अट्ठारह पांच सौ। याद क्या रखना है, अट्ठारह हजार पांच सौ, क्योंकि यही कैश से रिलेटेड है, बाकी पांच सौ चालीस डिस्काउंट से रिलेटेड है, ठीक है, ये थोड़ा सा ध्यान देना पड़ता है। फिर हमारा सैलरी था जो कि पांच हजार रुपये था, सैलरी का पेमेंट करेंगे पांच हजार रुपये, बस खत्म बात। सैलरी का पेमेंट व्हाइट कलर है, व्हाइट चीज रखते हैं। सैलरी का है हमारे पास फाइव थाउजेंड रुपीज़। अब क्योंकि आपको पता है कैश बैलेंस हमेशा पॉजिटिव ही होगा, नेगेटिव होने के चांस नहीं है, तो फिर ये भैया जी इसकी टोटलिंग हो जाएगी, ये भैया जी इसकी टोटलिंग हो जाएगी, और फिर यहाँ पे आपके बैलेंस कैरी फॉरवर्ड आ जाएगा, है ना। तो यहाँ की टोटलिंग कर लेते हैं, सत्तर और तीस एक लाख, एक लाख बाईस, एक लाख बाईस, तेईस, चौबीस, एक लाख चौबीस, एक लाख चौबीस और बीस, तो एक लाख छब्बीस, तो one lakh twenty six thousand हो गया ये, कोई दिक्कत नहीं है। अब उसमें से इसको माइनस करें तो इसके लिए कैलसी इस्तेमाल कर लेते हैं ताकि कोई गलती ना हो। तो भैया जी पच्चीस हज़ार प्लस पंद्रह सौ प्लस पंद्रह सौ plus two zero one six zero plus one nine plus एक एक फोर ज़ीरो प्लस एक एक फोर ज़ीरो प्लस पंद्रह सौ अठारह पाँच सौ फाइव थाउज़ेंड, तो नाइनटीन फोर फोर्टी है ना, ninety four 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 zero है ये। तो माइनस कर देंगे अपन इसमें से एक छब्बीस टिक टिक, तो आ गया three one five six zero. याद रखिएगा इसको मैं अलग कलर से लिखता हूं और थोड़ा सा इसको ब्रैकेट में भी डालता हूं ताकि आपको याद रहे। ठीक है, ठीक है भैया जी, ठीक है। Three one five six zero, three one five six zero. यार ये मेरे लिए एक मिस्ट्री हो गई कि मेरा फाइव हमेशा ऐसा क्यों बन जाता है, <laughs> एट जैसा लगता ही है, <laughs> है ना। तो थ्री वन फाइव सिक्स जीरो, ठीक है। एक बार चेक कर लेते हैं कि सही आ रहा है कि नहीं आ रहा। प्लस पच्चीस हज़ार प्लस तीन हज़ार plus two zero one six zero plus plus one one four zero plus one one four zero plus पंद्रह सौ प्लस अट्ठारह पाँच सौ प्लस पाँच हज़ार, ठीक है, एक छब्बीस आ रहा है। ठीक है, देख लीजिए कहीं कोई दिक्कत तो नहीं है आपको। यहाँ पे तो वैसे आपको कोई दिक्कत होनी भी नहीं चाहिए, ये तो कभी सिंपल काम है। ठीक है, तो यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। अब इसके आगे हमें बढ़ जाना है और तो अब फिर कुछ बचा ही नहीं है, बस सिंपल सिंपल जो जो चीजें हैं उसको लिखते जाओ, उसको लिखते जाओ और उसको लिखते जाओ। ठीक है, ओके भैया जी। अब चलते हैं एक एक करके। तो कैपिटल अकाउंट पे चलते हैं। कैपिटल अकाउंट में हमारे पास एक ही चीज थी, कैश। ध्यान रखिएगा, आप देखिए यही नियम चलेगा, बस अंतर क्या हो जाएगा, किसके घर में घुस रहे हो आप। तो अब आप कैपिटल के घर में घुस रहे हो, है ना, कैपिटल अकाउंट बनाना है, कैपिटल के घर में घुस रहे हो, तो कैपिटल को नहीं देखेंगे, किसको देखेंगे, कैश को। बाय वाली साइड है, यानी कि कैपिटल के क्रेडिट साइड, क्योंकि ledger में बाय वो साइड होती है, कौन सी वाली साइड होती है, वो वाली साइड होती है। तो बस फिर यहां कैश, यहां पे आ जाएगा आपका कितना, सत्तर हजार। ठीक है, अब यही सत्तर, क्योंकि साल खत्म हो जाएगा तो कुछ भी नहीं बचा, मतलब महीना खत्म हो गया तो सत्तर हजार आपका बैलेंस क्रेडिट फॉरवर्ड हो जाएगा। इसी को आप चाहें तो यहाँ पे ऐसे टोटलिंग करके लिख सकते हैं सत्तर हजार। ठीक है, इसी को अगर आप चाहें तो टोटलिंग करके ऐसे सत्तर हजार लिख सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि ये जो है ये बैलेंसिंग फिगर है, डेबिट साइड यहाँ पर कुछ भी नहीं आ रहा है। अच्छा, ये डेबिट और क्रेडिट साइड है, ये मिस हो गया, ध्यान रखिएगा, डेबिट साइड क्रेडिट साइड हर ledger अकाउंट में है ये। ठीक है, जर्नल में तो डेबिट क्रेडिट लिखा हुआ है, यहाँ नहीं लिखा हुआ है। ठीक है, आप याद रखिएगा। चलो मैं लिख ही देता हूँ, सभी में ही लिख देता हूँ, क्या दिक्कत है, ताकि कोई गलती ना लगे आपको। डेबिट क्रेडिट, ठीक है। Then उसके बाद आता है आपके पास परचेज अकाउंट। परचेज हमने बहुत सारी चीजें की हैं, तो अब परचेज अकाउंट पे चलते हैं, जहां जहां परचेज है उन उन एंट्री को पकड़ लेते हैं। तो देखिए अब हम यहाँ पहुँच गए, ये तो हो गया खत्म। परचेज, अब परचेज में अगर आप ध्यान देंगे ना तो देखिए ये दोनों साथ में हैं, तो परचेज का इन दोनों से रिश्ता नहीं है, परचेज का रिश्ता कैश से है। ये बात आपको याद रखनी पड़ेगी। ये छोटी छोटी मगर मोटी बातें हैं, क्योंकि भैया ये दोनों डेबिट हैं तो इन दोनों का रिश्ता इसके अपोजिट से होगा ना, है ना, अपोजिट अट्रैक्ट्स, ऐसा समझ लीजिए। तो ये दोनों डेबिट है तो ये अपोजिट के साथ रिलेटेड होंगे, परचेज के साथ नहीं होंगे। तो सिर्फ परचेज का देखेंगे तो परचेज का रिलेशन जो कैश के साथ है वो है पच्चीस हजार। कैश के साथ जो परचेज का रिश्ता है वो है पच्चीस हजार। तो यानी कि अगर मैं परचेज अकाउंट बनाऊँगा तो सिर्फ ट्वेंटी फाइव थाउजेंड लूँगा, क्योंकि ये दोनों तो कैश से रिलेटेड है, परचेज से रिलेटेड नहीं है। ये छोटी सी बात आपको याद रखनी है। फिर हम जाएँगे परचेज अकाउंट में। परचेज अकाउंट में सबसे पहले लिखेंगे पच्चीस हजार। कितने लिखेंगे? पच्चीस हजार। तो परचेज अकाउंट में सबसे पहले पच्चीस हजार कैश में। अगर आप एंट्री देखेंगे तो purchase input input to cash है, to cash purchase account to वाली साइड यानी कि इधर वाली साइड, या फिर कैश क्रेडिट में लिखा हुआ है परचेज अकाउंट में डेबिट में जाएगा। जो तरीका आप अपना लो, है ना, ठीक है, तरीका याद रखने की चीज है बस। अब परचेज और कहां आया, यहां पे आ गया, यहां पे नहीं है, यहां पे आ गया, कितना अट्ठारह हजार। तो अब की बार सोहन जी के नाम से आएगा, ध्यान रखिएगा, अब की बार सोहन जी का नाम आएगा, क्योंकि परचेज सोहन से रिलेटेड है, आईजीएसटी सोहन से रिलेटेड है, तो परचेज का रिलेशन अबाउट सिर्फ अट्ठारह हजार का है, तो अट्ठारह हजार आएँगे। चलो भैया अट्ठारह, सॉरी अठारह हजार लिख दीजिए, ठीक है। देन उसके बाद आगे बढ़ते हैं। अब क्या हुआ भैया जी, हम्म, परचेज हो गया यहाँ पर, ठीक है। फिर यहाँ पर परचेज है नहीं, यहाँ पे परचेज है नहीं, फिर परचेज यहाँ भी नहीं, यहाँ पर है उन्नीस हजार। कैश के साथ रिश्ता है उसका, लेकिन सिर्फ उन्नीस हजार का रिश्ता है, बाकी किसी का रिश्ता नहीं है। तो यहाँ पे कैश में उन्नीस हजार रुपये आ जाएँगे, ये रहे उन्नीस हजार रुपये, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। फिर कोई परचेज है क्या? तो परचेज कैश के साथ हमारा काम खत्म। उसके बाद ये तो ड्राइंग्स है। फिर एक और परचेज है सत्रह हजार का, जो कि दिनेश जी के साथ है, तो सत्रह हजार, बाकी टैक्स का अमाउंट तो टैक्स के साथ होगा, तो सत्रह हजार आएगा, तो यहां पर आ जाएगा आपका सत्रह हजार, ठीक है। फिर जाहिर सी बात है इसकी यहाँ पे टोटलिंग होगी और फिर यही टोटलिंग यहाँ पर चली जाएगी। अब क्योंकि इस साइड कुछ नहीं है, एक नियम होता है, मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि ये जनवरी का महीना है, साल के आखिरी में, साल के आखिरी में जो भी नॉमिनल accounts होते हैं, है ना, तो नॉमिनल अकाउंट यानी कि कोई एक्सपेंस होता है और कोई इनकम होते हैं। तो जो भी डायरेक्ट एक्सपेंस होते हैं, जो भी डायरेक्ट एक्सपेंस होते हैं, ये ट्रेडिंग अकाउंट में जाते हैं। कहाँ जाते हैं? ट्रेडिंग अकाउंट में। भैया ये क्या होता है, हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट में समझेंगे, ठीक है। और ऐसे ही इनडायरेक्ट एक्सपेंस जो होते हैं, इनडायरेक्ट एक्सपेंस, ये इनडायरेक्ट है ना, एक्सपेंस है, इनडायरेक्ट एक्सपेंस, ये कहाँ जाते हैं आपके? तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में जाते हैं। ऐसा ही इनकम के साथ होता है, हालाँकि इनकम में मोस्टली सिर्फ सेल्स होता है जो ट्रेडिंग में जाता है, ठीक है, अदरवाइज इसमें भी वही है, डायरेक्ट इनकम और इनडायरेक्ट इनकम ये जाएँगे आपके प्रॉफिट एंड लॉस में और ये जाते हैं आपके ट्रेडिंग अकाउंट में, साल के आखिरी में। कब? साल के आखिरी में। अब क्योंकि साल का आखिरी मतलब क्या हुआ? अगर आप एक अप्रैल से बना रहे इकतीस मार्च तक का तो इकतीस मार्च आपका आखिरी महीना होगा। अभी क्या है ये? जनवरी चल रहा है ना? तो जनवरी आपके आखिरी महीना नहीं है, इसलिए यहाँ पर क्या होता है? परचेज अकाउंट हो तो भी बैलेंस कैरी डाउन लिख देते हैं, है ना? अदरवाइज़ परचेज अकाउंट क्या है? एक एक्सपेंस अकाउंट है। सेल्स अकाउंट क्या है? एक इनकम अकाउंट है ना? रेंट रिसीव्ड क्या है? एक इनकम अकाउंट है। डिस्काउंट रिसीव्ड क्या है? एक इनकम अकाउंट है। अब आप कहोगे, भैया यार, ये तो पता ही नहीं है ट्रेडिंग कब आएगा, ये कब आएगा। तो नॉर्मली आपके क्वेश्चन में ऐसा आएगा ही नहीं। अगर आएगा तो तब तक आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ चुके होंगे। तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट से आपको अच्छे से नॉलेज मिल जाएगी कि भैया कब ट्रेडिंग आता है, कब पीएनएल आता है, ठीक है? कब ट्रेडिंग आता है, कब पीएनएल आता है, ये आपको वहाँ पर नॉलेज मिल जाती है, ठीक है? नॉर्मली मैं आपको बताता हूँ purchase opening stock wages freight inward inward करके जो भी होंगे, वहाँ पर हमारे पास ट्रेडिंग अकाउंट आता है, या फिर सेल्स, वहाँ पर अपने पास ट्रेडिंग अकाउंट आता है। बाकी salary, printing stationery, advertisement, audit fee, क्या बोलते हैं अपन, अगर मान लीजिए कोई इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस हैं, कोई ट्रैवलिंग एक्सपेंस, कोई कन्वीनियंस एक्सपेंस, कोई भी अदर एक्सपेंसेस हैं, है ना, तो उन सब पे हमारा नाम आ जाता है, पीएनएल का नाम आ जाता है, ठीक है। ऐसे ही अगर मान लीजिए इनकम में हो गया commission received, discount received, rent received, तो ये सारे हमारे लिए इनडायरेक्ट होते हैं, तो यहाँ पर पीएनएल का नाम आ जाता है। पीएनएल का नाम कहाँ आता है? जहाँ पे बैलेंस कैरी डाउन लिखना है। एसेट्स के आइटम यानी बैलेंस शीट के जो आइटम्स हैं उसमें हमेशा बैलेंस कैरी डाउन ही आता है, चाहे वो बैलेंस शीट का एसेट साइड हो चाहे वो लायबिलिटी साइड हो, उसके बैलेंस में हमेशा बैलेंस कैरी डाउन या ब्रॉट डाउन आता है ओपनिंग बैलेंस में, है ना, और क्लोजिंग में कैरी डाउन होता है। तो ये एक छोटी सी बात आपको याद रखनी है कि परचेज अकाउंट है, अगर ये मार्च का महीना होता तो मार्च में इसका पूरा अमाउंट ट्रांसफर किया जाता है ट्रेडिंग अकाउंट में। कहां पर? ट्रेडिंग अकाउंट में, ठीक है। डायरेक्ट एक्सपेंस में purchase, sale, wages, freight inward याद कर लीजिए तो आपको ध्यान रहेगा। सेल्स रिटर्न, परचेज रिटर्न, ये भी आपको याद रहेगा, है ना, ज्यादा कुछ इसमें है नहीं। बाकी आप जब वो चैप्टर करोगे तो आपको समझ में आ ही जाएगा, ठीक है, क्योंकि वैसे तो बाद में भी बताया जा सकता है, लेकिन मैंने पहले ही बता दिया आपको ताकि आपको ये बात याद रहे। हाँ, बैलेंस शीट में हमेशा ही बैलेंस शीट का कोई भी आइटम हो, चाहे एसेट्स या लायबिलिटी, वहां पर बैलेंस कैरी डाउन और ब्रॉट डाउन का ही कॉन्सेप्ट चलता है। भैया ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जितने भी एक्सपेंसेस होते हैं, जो भी इनकम होता है वो साल भर में होता है और फिर वो उसी साल खत्म हो जाता है, फिर हमें प्रॉफिट और लॉस मिल जाता है। तो बाद में ये सारी चीजें ट्रेडिंग एंड पीएल में जाके खत्म हो जाती हैं। इन्हीं को कहा जाता है क्लोजिंग एंट्री। अभी तक हमने क्या पढ़ा है? ओपनिंग एंट्री। जब हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट में जाएंगे तो हम वहां समझेंगे क्लोजिंग एंट्री के बारे में, यानी जो भी एक्सपेंस था सबको भेज दो ट्रेडिंग या पीएनएल में, जो भी इनकम था उसको भेज दो ट्रेडिंग या पीएनएल में, फिर जो मुनाफा हुआ जो नुकसान हुआ उसको देखो, खुशी ले अगर इनकम हो गई और मुंह लटका लो अगर नुकसान हुआ तो, ठीक है। तो यही इसके लिए था। चलिए ये हो गया। अब इसकी टोटलिंग कर लेते हैं। तो 25 और 18 43, हाँ फोर्टी थ्री और सत्रह, सिक्सटी और नाइनटीन, तो ये हो गया सेवेंटी नाइन। यहाँ तो कोई दिक्कत ही नहीं है मेरे हिसाब से, टोटलिंग यही आनी चाहिए सेवेंटी नाइन। अगर कुछ थोड़ी बहुत टोटलिंग ऊपर नीचे होगी तो आप प्लीज़ इसको चेक कर लीजिएगा, है ना, या मैं कैलसी का इस्तेमाल कर ही लेता हूँ यार, है ना, क्योंकि टोटलिंग मिस्टेक हो जाती है तो मैसेज तो आते ही हैं। हम्म, प्लस अट्ठारह हज़ार। मेरी कोशिश ये रहती है कि मैं आपको बता सकूं कि कोई भी भगवान नहीं है बॉस, सबसे गलतियां होती हैं, क्योंकि टोटलिंग है, टोटलिंग तो मिस्टेक हो ही सकती है। अगर आप एक घंटा नॉर्मल कैलकुलेशन करोगे तो ऊपर नीचे हो जाता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। हाँ, जिसकी नहीं हो रही वो महान है, ये बात सही है, अच्छी बात है, पावर ऑफ अलर्टनेस उनके अंदर बहुत ज़्यादा है। चलिए ठीक है, ये हो गया। अब आगे बढ़ जाते हैं, परचेज अकाउंट हो गया। अब देख लेते हैं कौन कौन से अकाउंट्स हमारे पास कंप्लीट हो गए। तो कैश और कैपिटल हो गया, परचेज हो गया, है ना। अब अगला अकाउंट बनाते हैं। अगला अकाउंट हमारे पास कौन सा है भाई? अगला अकाउंट है हमारे पास सेल्स। तो सेल्स बनाते हैं। तो सेल्स की कितनी एंट्री आती है उसके हिसाब से चलेंगे। तो यहाँ पे तो है नहीं, यहाँ पे तो है नहीं, ये रहा। अब देखिए सेल्स, पर सेल्स भी अब कहाँ है? क्रेडिट में है। तो वो किससे रिलेशन है? कैश से रिलेशन है, उसका आउटपुट से कोई रिश्ता नहीं है, है ना। अपोजिट अट्रैक्ट तो अपोजिट साइड से होगा। तो सेल्स कितने की है? तीस हजार की है। कैश कहां पर है? बाय वाली साइड पर है। तो सेल्स अकाउंट में कैश कहां पर जाएगा? सेल्स अकाउंट में कैश कहां जाएगा? बाय वाली साइड, यानी कि उस साइड पर जाएगा। तो देखिए सेल्स अकाउंट में कैश इस साइड आएगा। तो ये रहा सेल्स अकाउंट कैश, और ये हमारे पास कितना था? तीस हजार था ना, ठीक है, ये तीस हजार आ गया, हो गया भैया। ये देख लीजिए सेल्स का तीस हजार। अब देखिए सेल्स कहाँ है? यहाँ नहीं है, ये रहा। यहाँ पर भी एक सेल्स है, पर वो रमेश से कनेक्टेड है, बीस हजार रुपये। तो अब रमेश कहाँ है? बाय वाली साइड पे है, यानी कि सेल्स अकाउंट में क्रेडिट साइड पर। तो सेल्स अकाउंट में क्रेडिट साइड, भैया जी सेल्स अकाउंट में क्रेडिट साइड बीस हजार, खत्म सेल्स। और कोई एंट्री है क्या सेल्स की? देखेंगे अपन तो अपने को दिखाई देगा रमेश जी का सेल्स। ये बात याद रखिएगा, सिर्फ सेल्स से रिलेटेड अमाउंट आएगा, बाकी ये दोनों आउटपुट आउटपुट वाले में जाएंगे, या जब हम रमेश का बनाएंगे तब ये सब आएगा, अभी इन सब में से कुछ नहीं आएगा। ठीक है भैया जी, चलो आगे बढ़ते हैं। मैंने कहा ठीक है, यहाँ पे भी कोई सेल्स नहीं है, यहाँ पर भी कोई सेल्स नहीं है, यहाँ पर भी कोई सेल्स नहीं है, यहाँ पर भी सेल्स नहीं है, सेल्स नहीं है, सेल्स नहीं है, यानी सेल्स अकाउंट खत्म। तो अब इसकी टोटलिंग करके खत्म कर देते हैं। तो ये हो जाएगा हमारे पास पचास हजार, यही हमारे पास यहाँ पर आ जाएगा पचास हजार, ठीक है। और फिर यहाँ पर हमारे पास बैलेंस कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा पचास हजार, ठीक है। चलो भैया जी आगे चलते हैं। अब थोड़ा स्पीड कर लें, है ना, अब तो आप समझने ही लग गए होंगे, तो अब थोड़ा सा स्पीड करते हैं क्योंकि इसमें ज़्यादातर इधर से उधर, उधर से उधर ही खिसकाना है। नाउ ये हो गया हमारे पास। अब अगला अकाउंट कौन सा था हमारा? अगला अकाउंट था हमारे पास सोहन अकाउंट। तो सोहन तो सिंपल सिंपल एक एक एंट्री होनी है, तो इन सबकी तो एक एक एंट्री करते हैं। सोहन शायद दो बार आए थे क्या? नहीं, एक ही बार आए सोहन जी। अब देखिए सोहन जी जो है वो क्रेडिट पर है, तो सोहन जी का रिश्ता दोनों से है, तो सोहन जी के अकाउंट में ये दोनों जाएंगे, सोहन जी के अकाउंट में ये दोनों जाएंगे। परचेज कितना अठारह हजार और इनपुट आईजीएसटी कितना टू वन सिक्स जीरो। यही पॉइंट ध्यान रखिएगा कि जब जो आदमी क्रेडिट पे अकेला है तो उसका डेबिट के दोनों से रिश्ता है। अब ये कौन सी वाली साइड है? बाय साइड है, तो सोहन जी के क्रेडिट साइड पर, तो सोहन जी के क्रेडिट साइड पे अट्ठारह हजार, यहां पे अट्ठारह हजार, और टू वन सिक्स ज़ीरो, क्योंकि इसके अलावा कोई एंट्री नहीं है तो यहीं पर ये खत्म, ट्वेंटी वन सिक्सटी, यही हमारे पास कैश में हमने पे कर दिया था ना, याद है आपको? ये था हमारे पास सोहन जी, और फिर हमने सोहन जी को ये पे किया था। तो ये टू वाली साइड है तो सोहन जी के टू वाली साइड पर, या फिर सोहन जी के अकाउंट डेबिट है तो सोहन जी में कैश कहाँ जाएगा? कैश ये यहाँ पे कैश अकाउंट क्रेडिट साइड पर है तो सोहन जी के डेबिट साइड पर जाएगा, ठीक है? ऐसे याद कर लीजिए, जो भी आपको तरीका याद है। तो कैश साइड पे आ जाएगा हमारे पास two one two zero one six zero, है ना? Two zero one six zero, तो कैश में आ जाएगा टू ज़ीरो वन सिक्स ज़ीरो। अब ये खत्म ही हो गया ये अकाउंट, तो इसका तो कुछ बैलेंस बचा ही नहीं, ठीक है? इसका तो कोई बैलेंस बचा ही नहीं। फिर उसके बाद है रमेश जी का अकाउंट, तो चलिए रमेश जी के अकाउंट को देखते हैं। तो ये भी हमारे पास पूरा हो गया रमेश जी का अकाउंट। रमेश जी में सेल्स, आउटपुट और आउटपुट और पेमेंट भी की थी रमेश जी को टू टू फोर ज़ीरो, है ना? तो देखिए रमेश जी की भी डेबिट में है, पर इनका रिलेशन तीनों से है, ठीक है? इनका रिलेशन तीनों से है, यहाँ से यहाँ से खींचेंगे, यहाँ से ऐसे खींचेंगे। अगर इन तीनों से है तो रमेश जी की बुक में ये तीनों ही आएंगे, बीस हज़ार, बीस हज़ार, बीस हज़ार, एक सौ, बारह सौ और बारह सौ। और अगर हम इसके आगे बढ़ेंगे तो हमें पता है कि रमेश जी को कैश रिसीव हुआ है तो ये बाय वाली साइड है, तो ये कैश कहाँ चला जाएगा? बाय साइड पे, है ना? और ये कौन सी साइड है? टू साइड है, तो ये कहाँ चले जाएंगे? टू साइड पे। कहाँ? रमेश जी के अकाउंट में, है ना? क्योंकि रमेश जी से रिश्ता बता रहे हैं हम। तो रमेश जी के अकाउंट में चलेंगे अपन, कहाँ गया? यही है ना रमेश जी का, रमेश जी का अकाउंट है। तो सेल्स है बीस हजार, बारह सौ, बारह सौ खत्म, बाईस चार सौ, और यही हमने इनको पे कर दिया था, है ना? तो ये आ गया बाईस चार सौ, ये हमें रिसीव हुआ था ना, हाँ हमें रमेश जी से पैसा रिसीव हुआ था, ठीक है, खत्म। यानी कि रमेश जी की भी एंट्री खत्म हो गई, तो ये भी खत्म हो गया। इनपुट में नहीं, अभी ये इनपुट के तो एंट्रीज बची हैं, ड्राइंग्स में ड्राइंग अकाउंट का भी बचा हुआ है, ठीक है। यानी कि ये तो हमारे पास खत्म हो गया, आउटपुट आउटपुट बचा है, सोहन जी वाली एंट्री हो गई, ये वाली भी एंट्री हो गई। अब बारी किसकी है? इनकी है। तो अब चलते हैं पहले ड्राइंग्स अकाउंट, जो जो अकाउंट हमारे पास आते जा रहा है ड्राइंग्स अकाउंट, ड्राइंग अकाउंट का एक ही एंट्री थी तो बस एक ही एंट्री करनी है हमारी, और ड्राइंग टू कैश थी पंद्रह सौ रुपये, तो ड्राइंग टू कैश है तो टू इस साइड पर जाएगा, तो ड्राइंग अकाउंट में टू कैश आ जाएगा, तो ये रहा ड्राइंग अकाउंट, टू कैश पंद्रह सौ रुपये। अब उस साइड तो कुछ था ही नहीं, एक ही बार ड्राइंग आया है, कुछ था नहीं तो भैया खत्म। यही आपका क्या हो जाएगा? बैलेंस कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा। बैलेंस कैरी डाउन बोल दीजिए, कैरी फॉरवर्ड। सीएफ का मतलब होता है कैरी फॉरवर्ड, कैरी डाउन, और सीडी का मतलब होता है कैरी डाउन। याद रखिएगा सीएफ और सीडी में कोई अंतर नहीं है। बहुत पहले वाले लोग सीडी लिखते हैं, नए लोग अब सीएफ लिखते हैं, और कुछ भी नहीं है। बेसिक पॉइंट ये है कि जो क्लोजिंग बैलेंस बच गया वो यहां पर आना है, ठीक है। तो इसमें कोई माथा पच्ची नहीं है, क्योंकि काफी सारे बच्चे इसी में भैया हम सीएफ लिखें कि सीडी लिखें, सी एफ सी डी में कोई दिक्कत नहीं। बस याद रखिएगा अगर आप ब्रॉड फॉरवर्ड लिख रहे हैं तो कैरी फॉरवर्ड, ब्रॉड डाउन यानी ऊपर बीडी लिख रहे हैं तो नीचे सीडी लिखेंगे। ये तो थोड़ा सा कॉम्बिनेशन आपको बनाना ही पड़ेगा, वरना वहां बीडी या सी एफ चल रहा है, है ना, तो वो तो सही नहीं होगा, ठीक है। अगला अकाउंट कौन सा है हमारे पास? तो अगला अकाउंट है दिनेश जी का। तो दिनेश जी के अकाउंट में हमारे पास कुछ ज़्यादा था, है ना, तो दिनेश जी के अकाउंट में पहुंचते हैं अपन। सोहन जी का हो गया, रमेश जी का हो गया है, उसके बाद दिनेश जी थे। कहाँ गए दिनेश जी?
इसके बाद आएंगे, ये रहे दिनेश जी, है ना। फिर इनको पेमेंट भी हुआ था जहां पे हमें डिस्काउंट भी रिसीव हुआ था। तो भाई दिनेश जी के अकाउंट में बाय यानी कि उस साइड सत्रह और बीस चालीस। फिर दिनेश जी को हमने पे किया था टू कैश। अब देखिए दिनेश जी इस बार सभी से करेक्टेड है, यहां दिनेश जी क्रेडिट है, यहां पर दिनेश जी क्या है, क्रेडिट है, यहां पर दिनेश जी क्या है, क्रेडिट है, दिनेश जी क्या है, क्रेडिट है। तो यानी कि ये दोनों से कनेक्टेड है, तो ये दोनों ही दिनेश जी के अकाउंट में आएंगे। ऐसे ही दिनेश जी यहां पर क्या है, डेबिट है, तो दिनेश जी इस बार इन दोनों अकाउंट से क्रिएटेड है। तो यानी कि टू वाली साइड पे ये दो चीजें आएंगी और बाय वाली साइड पे ये दो चीजें आएंगी, बस इतना याद रख लीजिए। तो सत दिनेश जी कहाँ है, आइए दिनेश जी, है ना, दिनेश जी के पास सत्रह हजार टू जीरो फोर जीरो, सत्रह हजार टू जीरो फोर जीरो, हाँ कुछ तो गड़बड़ है, उन्नीस हजार था क्या, दिनेश जी का अकाउंट कहाँ है, टू जीरो फोर जीरो उन्नीस जीरो, हाँ फिर ठीक है, ठीक है। फिर इस साइड पे आ जाएगा हमारे पास कैश। कैश में हमारे पास अट्ठारह हज़ार पाँच सौ का हमने पेमेंट किया था और फाइव फोर्टी का हमें डिस्काउंट रिसीव हो गया था, जो कि टू की साइड पर था, तो टू यहां पर आ गया, बाई की साइड वाला आइटम बाई की साइड पे आ गया। इसमें भी कोई बैलेंस हमारे पास नहीं बच रहा, याद रखिएगा, इसमें भी कोई बैलेंस हमारे पास नहीं बच रहा क्योंकि कोई भी क्लोजिंग बैलेंस नहीं है, डेबिट और क्रेडिट साइड दोनों ही बराबर हो रहे हैं, ठीक है। अच्छा, जो जो चीज़ें मिस हो गई उन सब चीज़ों का डेबिट क्रेडिट लिख देता हूँ मैं। डेबिट क्रेडिट लिख दिया यहाँ पर, यहाँ पे भी डेबिट, यहाँ पर भी क्रेडिट, ठीक है, यहाँ पर भी डेबिट, यहाँ पर भी क्रेडिट। ये बातें आप याद रखिएगा, ये ledger का फॉर्मेट है, है ना। यहाँ पर भी डेबिट, यहाँ पर भी क्रेडिट, ये छोटी छोटी मगर मोटी बातों में आता है, डेबिट क्रेडिट, है ना। हमारे पास ड्राइंग्स अकाउंट हो गया, दिनेश जी का अकाउंट हो गया, अगला डिस्काउंट रिसीव्ड अकाउंट है। तो ये तो सिंपल था, है ना, दिनेश जी से ही मिला था हमें। तो देखा जाए तो डिस्काउंट रिसीव्ड में दिनेश जी का हाथ था। एंट्री क्या हो रही थी हमारे पास, दिनेश जी डेबिट जा रहे थे, to cash to discount received. तो डिस्काउंट रिसीव्ड सिर्फ दिनेश जी से रिलेटेड था, तो बस एक ही करना है, बाय दिनेश जी, यानी कि दिनेश जी इधर चले जाएंगे। कितना रुपया, तो पाँच सौ चालीस रुपया, है ना, ये रहा देखिए। फिर यही हमारे पास क्लोजिंग बैलेंस बच जाएगा क्योंकि और कुछ था नहीं हमारे पास, है ना, याद है ना, डिस्काउंट रिसिप्ट की कोई दूसरी एंट्री हमारे पास नहीं थी, तो हम मानेंगे कि भैया यही हमारा बैलेंस है, बस फिर यही बैलेंस अपन लिख देंगे पाँच सौ चालीस, यही बैलेंस यहाँ आ जाएगा, यहाँ पे लिखेंगे हम पाँच सौ चालीस, ठीक है। ये हमारे पास बैलेंसिंग फिगर है। ओके डन भैया जी, आगे बढ़ जाते हैं। अब आगे हमारे पास आता है सैलरी अकाउंट। ये भी एक ही चीज थी, ये भी सिर्फ एक ही था, लास्ट में सैलरी पे हुआ था कैश से, तो भैया जी सैलरी टू कैश, तो टू इस साइड है, तो यहां पर आ जाएगा आपका फाइव थाउजेंड। अब कुछ और तो था नहीं सैलरी का, तो यही हमारा अकाउंट होगा, यहीं पर हमारा अकाउंट खत्म हो जाएगा फाइव थाउजेंड, यही हमारे पास बैलेंस कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा, यानी कि इसका बैलेंस कैरी डाउन बन रहा है। ध्यान रखिएगा जिनका बैलेंस आ रहा है ये सारे trial balance में आएंगे, इसीलिए मैं बार बार बोल रहा हूं कि एक का क्लोज हो गया अकाउंट, यानी ना कोई बैलेंस आया ना कुछ आया, जिनका बैलेंस आया है वही trial balance में आएंगे, ठीक है। फिर अब इनपुट वाले हैं, इनपुट सीजीएसटी तो दो बार आया था I guess, अगर मुझे सही से याद है तो। तो चलिए देखते हैं इनपुट इनपुट कब कब आया था। वैसे डेबिट क्रेडिट सब पे लिख दिया, जिन पे लिखा सब पे लिख दो, भूल ना जाए। डेबिट डेबिट है ना, मिस हो गया यार ये क्रेडिट क्रेडिट, अब देखना ही पड़ेगा अगले क्वेश्चन में भी मिस तो नहीं है, वहाँ भी मिस ही लग रहा है मुझे। <laughs> डेबिट डेबिट, कोई बात नहीं, मैं लिखते चला जाऊंगा, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। क्रेडिट क्रेडिट, ठीक है, बस फिर बाकी ये तो कुछ नहीं है, डेबिट बैलेंस क्रेडिट बैलेंस यहाँ लिखा हुआ है। चलो बस चार अकाउंट और रह गए। तो अब देखिए अपन चल रहे हैं, थोड़ा सा दिक्कत ये है कि ledger में लेबरियस वर्क ज़्यादा होता है, बार बार आगे पीछे आगे पीछे, अगर आप पेजेस में भी बनाओगे तो बार बार पलटना वलटना पड़ेगा, इसीलिए पुराने ज़माने में गलती होने के चांसेस होते थे। अब तो क्योंकि कंप्यूटराइज है तो गलती के चांसेस नहीं है, अगर आपने एंट्री सही की है तो सब कुछ सही ही आता है। अब देखिए अब हम यहाँ इनपुट सीजीएसटी बना रहे हैं, कौन सा अकाउंट बना रहे हैं, इनपुट सीजीएसटी। इनपुट सीजीएसटी बनाने का मतलब है कि ये वाला बैलेंस जो है वो हमारे कैश से रिलेटेड है, ठीक है, तो सिर्फ यही वाला आएगा। तो कैश को देखेंगे, टू कैश है तो इनपुट सीजीएसटी में टू यानी कि इस साइड पर वैल्यू कितनी है, पंद्रह सौ है। एक और इनपुट था ना हमारे पास, आईजीएसटी है, ये तो अलग आएगा, एक और इनपुट सीजीएसटी था, ये रहा, एक और इनपुट सीजीएसटी है ग्यारह सौ चालीस है ना, पंद्रह सौ और ग्यारह सौ चालीस, वो किससे रिलेटेड है, वो भी कैश से रिलेटेड है। तो कैश टू है तो इनपुट सीजीएसटी में इस साइड आएंगे ग्यारह सौ चालीस। और एक अच्छी बात है कि इनपुट सीजीएसटी आईजीएसटी सेम ही होता है, तो दोनों में सेम ही ट्रीटमेंट होना है। तो बस फिर कुछ नहीं है, पंद्रह सौ और ग्यारह सौ चालीस याद रख लीजिए। और यहाँ पर आइए, इसका अकाउंट ओपन कीजिए, ये रहा सीजीएसटी का, कैश परचेज का है पंद्रह सौ और एक हमारे पास है ग्यारह सौ चालीस, दोनों का टोटल कर दीजिए छब्बीस सौ चालीस। ये छब्बीस सौ चालीस जो है ये हमारा टोटल हो जाएगा, ये टोटल हमारे पास छब्बीस सौ चालीस है, ठीक है। अब ये हमारे पास बैलेंसिंग है क्योंकि क्रेडिट साइड पर कुछ भी नहीं था इनपुट का, तो ये हमारे पास छब्बीस सौ चालीस का बैलेंस बचेगा। हमेशा ये बात याद रखिएगा, बैलेंस बचेगा, ये trial balance में काम आएगा। फिर एसजीएसटी भी देखने की जरूरत नहीं है क्योंकि उतना ही अमाउंट है, तो पंद्रह सौ और ग्यारह सौ चालीस है ना, सीजीएसटी एसजीएसटी तो सेम ही था, तो बस फिर यहाँ पर हमारे पास कैश के साथ ही आ रहा था तो कैश के साथ ही आ रहा है। अगर वहाँ किसी का नाम होता तो फिर यहाँ नाम आता, बट नाम नहीं था तो नहीं हुआ, ठीक है। यहाँ पे फिर कुछ नहीं है, छब्बीस सौ चालीस, छब्बीस सौ चालीस, ठीक है, टोटलिंग हो गई, डन भैया जी। आगे बढ़ते हैं। अब इनपुट आईजीएसटी, इनपुट आईजीएसटी कहाँ कहाँ लगा है, अभी इनपुट की बात हो रही तो इनपुट शायद एक ही साइड लगा था, परचेज का ये रहा, तो अब ये डेबिट साइड है, ये एक ही से जुड़ा हुआ है, और किससे जुड़ा हुआ है, सोहन से। और भी कहीं इनपुट है क्या, देख लेते हैं एक बार, क्या यहाँ तो नहीं है, यहाँ भी नहीं है, यहाँ भी नहीं है। ये थोड़ा सा बोरिंग लग सकता है आपको क्योंकि ये रहा इनपुट आईजीएसटी दो बार है, एक बार यहाँ भी है, है ना, ये भी डेबिट है। इसका रिलेशन किससे, दिनेश जी से। तो टू जीरो फोर जीरो और टू ज़ीरो फोर ज़ीरो और टू वन सिक्स ज़ीरो, एक बार सोहन जी के साथ, एक बार दिनेश जी के साथ। तो चलिए इनपुट आईजीएसटी में चलते हैं। टू वन सिक्स ज़ीरो और two zero four zero, two one six zero और two zero four zero, two one six zero और टू ज़ीरो फोर ज़ीरो। एक बार सोहन जी के साथ हैं टू वन सिक्स ज़ीरो और एक बार यहाँ है टू ज़ीरो फोर ज़ीरो, ठीक है। इन दोनों का टोटल, और तो कुछ था नहीं तो उस साइड पे टोटल चला जाएगा। ये हो जाएगा अपने पास फोर टू हंड्रेड, है ना। तो ये हमारे पास हो जाएगा फोर टू हंड्रेड, ये हमारे पास हो जाएगा फोर टू हंड्रेड, ठीक है, डन है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। इसकी टोटलिंग होगी, एक बार फिर से चेक कर लेते हैं अमाउंट यही है कि नहीं, क्योंकि अमाउंट में गलती होने के चांसेस होते हैं। टू जीरो फोर जीरो और टू वन सिक्स जीरो, ठीक है। अब आउटपुट की बारी है, तो आउटपुट में देख लेते हैं। आउटपुट में हमारे पास जो था सीजीएसटी में वही एसजीएसटी में भी होगा। एक आउटपुट तो ये रहा अट्ठारह सौ का, ये क्रेडिट में है, ये किससे रिलेशन रखेगा, ये डेबिट वाले आइटम से, यानी कैश से रिलेशन रखेगा, कितना है अट्ठारह सौ। फिर एक बार और आउटपुट है, अब देखिए ये जो आउटपुट है वो किसके साथ है, रमेश जी के साथ है। ये जो क्रेडिट है वो किसके साथ है, रमेश जी के साथ है, तो रमेश जी का नाम आएगा कितना, बारह सौ। तो एक अठारह सौ और एक बारह सौ, और कहीं पर आउटपुट, और कहीं पर आउटपुट, और कहीं पर आउटपुट तो है नहीं, तो बस फिर दो ही जगह पर है, तो बस अठारह सौ और बारह सौ लिखते हैं आउटपुट की बारी में। आउटपुट जी आ जाइए, है ना। अब देखिए आउटपुट में बाय पे थे सारे, है ना, बाय कैश था, बाय सोहन जी था, बाय यानी कि ये वाली साइड, तो आउटपुट वाला इधर आ जाएगा अठारह सौ और बारह सौ, ठीक है। इनकी हो गई टोटलिंग, कितनी हो गई थ्री थाउजेंड। अब इस साइड पे कुछ भी नहीं है, तो भैया जी यही आपका बैलेंस कैरी डाउन हो जाएगा थ्री थाउजेंड, ठीक है। तो ये हो जाएगा थ्री थाउजेंड। अब जाहिर सी बात है आउटपुट एस जी एस टी भी वही है, यहाँ पे तो कोई दिक्कत थी नहीं, तो एक अट्ठारह सौ, क्योंकि सी जी एस टी और एस जी एस टी तो बराबर ही परसेंटेज पे आते हैं, है ना, तो यहाँ तो ज़्यादा आपको ये टाइम बचाने वाला है, सीधा लिख दिया, ठीक है। ये थ्री थाउजेंड, फिर यहाँ पे भी थ्री थाउजेंड, ओके ओके ओके, हाँ बोलो ना, मुझे उम्मीद है कि आप हाँ बोल रहे हैं, कह रहे हाँ भैया हाँ बोल तो रहे, सुन ही नहीं रहे हो। <laughs> हाँ ये बात भी सही, सुनेंगे कैसे, मैं तो यहाँ पर हूँ, रिकॉर्डेड क्लास है। चलिए तो ये क्वेश्चन होता है हमारा कंप्लीट, पर अभी नहीं, क्योंकि एक trial balance बचता है, फिर उसके बाद हो जाएगा कंप्लीट। तो देखिए ऐसा ही प्रोसीजर है, मैंने आपको बताया ट्रांजैक्शंस गिवन होंगे, उससे जर्नल एंट्री जाएगा, जर्नल एंट्री करने के बाद उससे पोस्टिंग होगी ledger में। मैंने तीनों तरीके बताए हैं ledger में पोस्टिंग करने के लिए। सबसे पहले जिस अकाउंट का बनाने वाले हो उसकी हेडिंग, अब अगली जो चीज अगर वो क्रेडिट में है तो हेडिंग में डेबिट साइड जाएगी, ऐसे याद कर लीजिए आप, या फिर ऐसे याद कर लीजिए कि अगर हेडिंग डेबिट में है जिसका अकाउंट आप बनाने वाले वाले हो वो अगर बाई की साइड पे तो टू वाला साइड, तो हेडिंग के टू साइड पर जाएगा, ये याद कर लीजिए, ठीक है। तो ये तरीके हैं आपके पास याद रखने के, फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं होगी, है ना। तीनों तरीके मैंने आपको बता दिया बस trial balance में। अब जो trial balance होता है ना उसका फॉर्मेट होता है heads of account, L F, debit balance, credit balance. इसमें सिर्फ बैलेंस लेना है, मैंने आपको बताया था हम बैलेंस मेथड से बनाएंगे, तो इसीलिए आपको ध्यान रखना है कि हमारे मोस्टली को जो क्वेश्चंस होते हैं वो बैलेंसेस मेथड से होते हैं, या बैलेंस मेथड बोलो, बैलेंसेस मेथड नहीं, तो एक एस हटा देता हूं मैं, टिंग, अच्छा जी दोनों ही हट गए, कोई बात नहीं, ठीक है। हम बैलेंस मेथड से बनाएंगे। तो बैलेंस मेथड में क्या है, जहां जहां पे बैलेंस कैरी डाउन लिखा हुआ है, या फिर अगर मान लो हम लास्ट ईयर में होते हैं तो ट्रेडिंग और पीएन लिखा होता है, उन सब के बैलेंसेस को लिया जाता है। इतना सा बात है और कुछ भी नहीं होता इसके अंदर, ठीक है। तो अब स्टार्ट करते हैं शुरू से। तो सबसे पहले कैश बैलेंस। अब ध्यान रखिएगा बैलेंस लिखना कहां है, है ना। ये हमारे पास एंट्री खत्म हो गई थी, एंट्री के बाद हमारे पास ledger स्टार्ट होता। ये कैश अकाउंट है। आपको ये देखना है कि भैया बैलेंस कहां आ रहा है, यहां आ रहा है। यहां पे बैलेंस क्यों आ रहा होगा, क्योंकि ये वाली साइड बड़ी होगी, है ना, और ये वाली साइड छोटी होगी, यानी कि ये जो बैलेंस है इसको हम क्या बोल सकते हैं, डेबिट बैलेंस। हम क्या बोल सकते हैं, डेबिट बैलेंस, क्योंकि डेबिट साइड बड़ी है इसीलिए क्रेडिट साइड पे बैलेंस आ रहा है। अब ध्यान ये रखना है भैया, बच्चे भूल जाएंगे, अरे यार क्रेडिट साइड पे बैलेंस आ रहा है, इसको क्रेडिट साइड पे लिख दो। नहीं भैया नहीं, अगर आपको ऐसी हैबिट है तो याद कर लीजिए, अगर बैलेंस क्रेडिट साइड पे है बैलेंसिंग मेथड में, वो trial balance में डेबिट साइड जाएगा। क्या रटना है, अगर रटना है तो क्या रटना है भैया, अगर trial balance के क्रेडिट साइड मतलब ledger अकाउंट में कोई चीज बैलेंस, जो कोई चीज नहीं, balance carry down ledger account में बैलेंस कैरी डाउन अगर क्रेडिट साइड पर है तो trial balance में डेबिट साइड पर जाएगा। अगर ledger अकाउंट में बैलेंस कैरी डाउन या कैरीड फॉरवर्ड डेबिट साइड पर है तो ये trial balance में क्रेडिट साइड पर जाएगा। और बेसिक जो कॉन्सेप्चुअली है वो ये है कि भैया यहां बैलेंस क्यों आ रहा है, क्योंकि डेबिट साइड बड़ी होगी, तो भैया ये बैलेंस कहां जाएगा trial balance में, डेबिट साइड जाएगा। अगर बैलेंस इस साइड आ रहा होगा, क्यों आ रहा होगा, क्योंकि क्रेडिट साइड बड़ी होगी, तो जो भी बैलेंस कैरी डाउन होगा उसे मैं क्या बोलूंगा, क्रेडिट बैलेंस बोलूंगा। तो कहां ले जाऊंगा, trial balance में क्रेडिट साइड ले जाऊंगा। दो तरीके हैं जो आपको याद रहे, ठीक है, डन। और एक तरीका तो सबसे सिंपल वही है कि अगर आपको यही याद है कि एसेट्स और एक्सपेंस डेबिट एंड बैलेंस होते हैं, तो नाम अगर आपको पता है फर्नीचर है, एसेट अकाउंट है, डेबिट ही बैलेंस होगा, है ना। पर इसमें क्या है, कभी कभी ज्यादा कम भी हो जाता है, इसीलिए थोड़ा सा ध्यान देना पड़ता है, है ना। जैसे बैंक है, बैंक अकाउंट लिखा होगा, अगर उसका नेगेटिव बैलेंस होगा तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा वो बैंक ओवरड्राफ्ट होगा, है ना। तो वो थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है, इसलिए मैं ये प्रेफर करता हूं कि आप बस ये याद रखो बैलेंस कैरी डाउन जिस साइड है यानी कि डेबिट बैलेंस हो गया। अगर मान लो क्रेडिट साइड पे है तो डेबिट बैलेंस है, अगर डेबिट साइड पर है तो यानी कि क्रेडिट बैलेंस है, तो बस उस साइड पे लिखना है। तो चलिए फिर थर्टी वन फाइव सिक्सटी, अब बस इसको भरने भर की देरी है तो भर दीजिए इसको, है ना, डेबिट बैलेंस थर्टी वन फाइव सिक्सटी। अब तो हम फटाफट कर लेंगे। फिर कैश, ओह कैपिटल अकाउंट का बैलेंस पहले दिया हुआ, कैपिटल अकाउंट का बैलेंस हमें पता है सत्तर हजार था, क्रेडिट बैलेंस होगा वो सत्तर हजार और यहाँ होगा थ्री वन फाइव सिक्स जीरो, ठीक है। अभी इसको कैपिटल अकाउंट भी दिखा देता हूं मैं आपको।
चलिए, ठीक है, कैश अकाउंट हमारा हो गया। कैश अकाउंट है थ्री वन फाइव सिक्स ज़ीरो, है ना, क्रेडिट में। अब यहाँ देखिए, यहाँ पे बैलेंस किस साइड है, ये रहा। किस साइड है बैलेंस, इस साइड पर है। किस साइड है बैलेंस, इस साइड पर है, यानी कि क्रेडिट साइड है तभी तो ये बना है, तो क्रेडिट बैलेंस है, इसलिए सत्तर हज़ार हमारा वहाँ चला गया। अब बारी किसकी है, परचेज अकाउंट की। परचेज अकाउंट में किस साइड है बैलेंस, इस साइड है। क्यों है, क्योंकि डेबिट साइड बड़ा है, तो ये डेबिट बैलेंस कहलाएगा। तो सेवेंटी नाइन थाउजेंड कहाँ चला जाएगा, डेबिट साइड पे चला जाएगा। तो ये हमारे पास परचेज अकाउंट है सेवेंटी नाइन थाउजेंड, ठीक है। देन उसके बाद सेल्स अकाउंट, सेल्स अकाउंट में हम देखेंगे कि हमारा बैलेंस किस साइड है, इस साइड पर है भैया। बैलेंस इस साइड क्यों है, क्योंकि क्रेडिट साइड का आइटम है, तो ये क्या हो जाएगा, क्रेडिट बैलेंस कहलाएगा। क्रेडिट साइड पे ले जाओ, कितना ले जाओ, पचास हज़ार जितना कहा गया है, तो यहाँ पे आ जाएगा सेल्स में पचास हज़ार, ठीक है, सिंपल। अब उसके बाद बारी किसकी है, सेल्स तक पहुँच गया। फिर सोहन, अब सोहन का बैलेंस किस साइड है भैया, है ही नहीं, तो आएगा ही नहीं, क्योंकि इसका क्रेडिट साइड डेबिट साइड पे भी सही है और क्रेडिट साइड पे भी सही है, two zero one six, two zero one six, तो आएगा ही नहीं, बात खत्म। फिर उसके बाद रमेश जी का, रमेश जी का भी कोई बैलेंस नहीं है, नहीं आएगा। फिर ड्राइंग्स, ड्राइंग्स में हमारे पास बैलेंस है, कैरी डाउन यानी कि डेबिट बैलेंस है, तो ड्राइंग्स में जाइए पंद्रह सौ लिखिए, डेबिट साइड पर है ना, क्योंकि डेबिट साइड का बैलेंस था। क्रेडिट साइड पर अगर बैलेंसिंग आ रहा है तो हम मानेंगे कि वो डेबिट साइड का बैलेंस है, तो पंद्रह सौ यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। प्लीज ये छोटी बात याद रखिएगा, भूलने की आप बैठे तो आप टेबल मतलब एक पेपर लिख दीजिए सामने और वहां लिख दीजिए तो भी याद रहेगा, इसमें कोई बड़ा तीस मार खान वाला काम नहीं है, बस छोटी सी बात याद रखने वाली बात है, ठीक है। देन उसके बाद ये भी आपका बराबर आ रहा था, खत्म बात। डिस्काउंट रिसीव्ड में बैलेंस था, किस साइड है, कैरी डाउन है, यानी कि ये क्रेडिट बैलेंस है, तो क्रेडिट बैलेंस है तो यानी कि 540 आपको क्रेडिट साइड पे लिखने पड़ेंगे। तो डिस्काउंट रिसीव्ड कहां पर है, ये रहा, टिंग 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 540, ठीक है। देन उसके बाद डिस्काउंट रिसीव्ड भी हो गया। अब उसके बाद क्या बचता है, ये रहा। तो सैलरीज आपका कैरी डाउन इस साइड है, यानी कि डेबिट बैलेंस हुआ तो 5000 डेबिट साइड पर, तो सैलरीज में 5000, ठीक है। देन उसके बाद आपके पास इनपुट C G S T I G S T, इसका बैलेंस भी था, ये तो याद ही है मुझे जहाँ तक याद आ रहा है, two six four zero, two six four zero है ना। सी जी एस टी का भी टू सिक्स फोर जीरो, इसका भी टू सिक्स फोर जीरो। हमारे पास इस साइड है बैलेंस, हम दोनों का ही इस तरफ है, इसमें भी इसी तरफ है, यानी कि डेबिट बैलेंस कहलाएगा क्योंकि बैलेंस कैरी डाउन इस साइड है ना। तो two six four zero, two six four zero दोनों पे लिख देंगे हम इनपुट पे, two six four zero, two six four zero, ठीक है। देन उसके बाद आता है आपके पास इनपुट आई जी एस टी। आई जी एस टी का एक इनपुट था जो कि था हमारे पास फोर टू जीरो, देखो तो बैलेंस कैरी डाउन किस साइड है, इस साइड है, तो यानी कि आएगा उस साइड फोर टू डबल जीरो, यही है ना, four two double zero, four two, four two double zero है, ठीक है। देन उसके बाद इसका है तीन हज़ार, तीन हज़ार। तो अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इनका बैलेंस इस साइड है, यानी बैलेंस कैरी डाउन किस साइड आएगा, इस साइड आएगा। तो बैलेंस कैरी डाउन इस साइड है यानी कि क्रेडिट बैलेंस है, इस साइड है यानी कि क्रेडिट बैलेंस है, क्योंकि क्रेडिट साइड बड़ा है ना, तो क्रेडिट बैलेंस में तो छः हज़ार रुपये इस साइड, तो तीन तीन करके लिखेंगे हम, तो तीन हज़ार यहाँ पर, तीन हज़ार यहाँ पर। अब बस इनकी टोटलिंग करनी है, वो बराबर आनी चाहिए। सो सत्तर और पचास एक सौ बीस, एक सौ बीस और छः एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस पाँच सौ चालीस, तो एक सौ छब्बीस पाँच सौ चालीस हो गया। अब इसको देख लेते हैं। तो यहाँ पर तो अपने पास पॉइंट्स में तो कैल्सी भैया का इस्तेमाल करते हैं, है ना? इकतीस पाँच सौ साठ प्लस सेवेंटी नाइन मतलब पॉइंट में नहीं, फिगर्स में है तो टाइम लग जाएगा तो उससे बेटर है कि इससे कर लेते हैं पंद्रह सौ, five thousand, fifty two eighty plus four two double zero, one twenty six five forty. तो ये भी बिल्कुल सही आ रहा है वायर, ठीक है? तो ये तरीका है, प्लीज याद रखिएगा। इसके अलावा trial balance में कुछ भी नहीं है, बहुत ही हलवा जैसी चीजें हैं, बहुत ही सिंपल होता है ये, बस जर्नल एंट्री आनी चाहिए। इसीलिए तो रियल लाइफ में लोग सॉफ्टवेयर में लेकर आए कि बाकी चीजें खुद बननी चाहिए। भाई क्या इधर से उधर पेज पलटाते रहो, फिगर लिखते रहो, इसमें माथा पच्ची करते रहो, और हम तो सिर्फ इतने में कर रहे हैं। भाई बुक्स ऑफ अकाउंट तो इतनी बड़ी बड़ी होती है, है ना, तो कैसे करेगा आदमी, बहुत मेहनत लगी है। इसीलिए तो कहते हैं कि कितनी मुश्किल से सिविलाइजेशन आया है, इतनी दूर से चलता हुआ आया है। ऐसे ही accounting भी कितनी मुश्किल से इवॉल्व हो रहा है। हर चीज़ जो, जो क्या कहते हैं ना, ज़्यादा लेबरियस वर्क है वो हट रही है, जो इंटेलिजेंस वर्क है जहां पर आदमी का जरूरत है वो वर्क बढ़ रहा है। इसलिए आप भी इंटेलेक्चुअल बनिए, इंटेलिजेंस वाली चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान दीजिए। लेबरियस वर्क में थोड़े से आप, अब तो आप समझदार हो गए तो आपको ये भी पता है कि इनोवेटिव वाली चीज़ों पे पैसे मिल जाते हैं, लेबरियस वर्क पे उतने पैसे नहीं मिलते, ठीक है। चलिए, तो ये हमारा क्वेश्चन हो गया कंप्लीट। नॉर्मली यही सब चीजें आती हैं और कुछ आता नहीं है। अब अगर मान लीजिए इसी में आपको कुछ चीजें हैं जो आपको सीखनी है, जैसे कि मान लीजिए टोटल मेथड, तो ये कुछ टफ चीज नहीं है, इसमें बस कुछ नहीं करना, ये टोटल मेथड है। आपके पास यहां पर ऐसे नाम आ जाएगा, ठीक है, ये ऐसे आ जाएगा, ये ऐसे आ जाएगा, काम वही है। यहां पर आपके पास आ जाएगा डेबिट, यहां पर आ जाएगा आपके पास क्रेडिट, और ये आपका पर्टिकुलर है, है ना, ये आपके यहां पे पर्टिकुलर है, कोई दिक्कत नहीं है भैया जी, ये रहा पर्टिकुलर। मैं कुछ एंट्री आपको करके दिखा दे रहा हूं दो चार, ताकि आपको समझ में आ जाए। फिर ये है तो सिंपल ही, आता भी नहीं है, बट पता तो आपको होना चाहिए। तो अब इसमें क्या है, जैसे हमारे पास ये क्वेश्चन था, इसमें सबसे पहले कैपिटल अकाउंट था, है ना, तो यहां पे अपन ने लिख दिया कैपिटल अकाउंट। अब हम कैपिटल की साइड पर गए, कैपिटल की साइड पर गए भैया जी, कैपिटल की साइड कहाँ है, ये रही। कैपिटल की साइड पे हमें दिख रहा है कि ये इस साइड तो है, इस साइड ये बैलेंसिंग फिगर है, है ना, ये तो बैलेंसिंग फिगर है, तो इस साइड पे कोई आइटम था क्या? नहीं था। इस साइड पर कोई भी आइटम नहीं था, सिर्फ इस साइड पर आइटम था। क्योंकि इस साइड पर आइटम था इसलिए हमने बैलेंसिंग फिगर इधर निकाला। अब बैलेंसिंग फिगर तो बैलेंस मेथड में यूज हो रहा है, तो यहां छोड़ दो, टाटा बाय बाय कर दो, सिर्फ इसका इस्तेमाल करो, बात खत्म। तो यानी कि आप कैपिटल अकाउंट में जाएंगे और क्योंकि हम टोटल बैलेंस मेथड में हैं, कहां पर हैं, टोटल मेथड में है, तो यहां पर आपका डेबिट नहीं क्रेडिट साइड में सिर्फ सत्तर हजार आ जाएगा, बस खत्म। अब चलते हैं कैश अकाउंट में। अगर आप कैश अकाउंट में जाएंगे तो कैश अकाउंट में आपको दिख रहा है कि ये जो चीज है ये तो बैलेंसिंग फिगर है, इसको हटा दीजिए, ठीक है। डेबिट का टोटल कितना है, one two six triple zero, तो यहां पर चलिए और one two six triple zero लिख दीजिए। यहां पे चलिए और यहां पर आपके पास कैश में यहां पर आ जाएगा वन टू सिक्स, बस यही टोटल का मतलब है कि टोटल कर लो। अब अगर आप इसके क्रेडिट साइड पर जाएंगे तो क्रेडिट साइड पे हमको क्या दिख रहा है, क्रेडिट साइड पे हमको दिख रहा है कि इसको छोड़कर बाकी सब चीजें हैं, है ना, थ्री वन फाइव सिक्स जीरो, जिसका टोटल आ रहा था नाइन फोर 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 जीरो, तो बस कुछ नहीं करना है, इस साइड का टोटल क्रेडिट साइड पे लिख दीजिए।
यहाँ पर आ जाएगा nine four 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 zero, बस इतना सा बात है। फिर उसके बाद वापस चलेंगे अपन, अब चलते हैं कैश हो गया, कैपिटल हो गया, परचेज पे आ गए। परचेज पे आ गए तो हमें ये दिख रहा है कि भाई कैरी डाउन पे ये बैलेंस है सेवेंटी नाइन थाउजेंड, अदरवाइज कोई बैलेंस नहीं है इस साइड, खत्म। और वो कैसे आया है इनके टोटल से, तो सिर्फ डेबिट साइड पे एक्चुअली बैलेंस है, बाकी उस साइड तो ऐसा ही है। तो परचेज अकाउंट जाएँगे हम यहाँ पर, ठीक है, ये रहा परचेज अकाउंट। परचेज अकाउंट में आपके यहाँ पर seventy nine thousand, credit side पे कुछ नहीं जाएगा। ऐसे ही सेल्स अकाउंट अगर आप देखेंगे तो सेल्स अकाउंट में आपके उस साइड पर है, इस साइड कुछ भी नहीं है, तो आप क्रेडिट साइड पर जाएँगे और पचास हजार लिख देंगे सेल्स, क्योंकि इस सेल्स अकाउंट में जो बैलेंस कैरी डाउन इस साइड है वो तो बैलेंसिंग का फिगर है ना, अदरवाइज आता ही नहीं। तो बस आप यहाँ पे पचास हजार लिखेंगे। यानी कि भैया मैं मोटा मोटी ये कह सकता हूँ कि बैलेंस मेथड में सिर्फ बैलेंस कैरी डाउन लेना है, टोटल मेथड में बैलेंस कैरी डाउन को छोड़कर सब लेना है और उसी साइड पे रखना है जिस साइड पर है, है ना। अगर डेबिट साइड पर है तो trial balance में भी डेबिट साइड लिखो, क्रेडिट साइड पर है तो क्रेडिट साइड ही लिखो, trial balance में भी, बस बैलेंस कैरी डाउन को छोड़ दो, बात खत्म। हाँ यही है, है ना, बस इतना सा है। अब कुछ accounts ऐसे थे जिनका कोई बैलेंस नहीं था, है ना, जैसे मान लीजिए दिनेश जी है तो इनका कोई बैलेंस नहीं है, परंतु अगर आप देखोगे तो टोटल तो है, इस साइड भी दो आइटम है, इस साइड भी दो आइटम है। तो जब आप टोटल मेथड में होगे तो आप one, one nine zero four zero, one nine zero four zero दोनों साइड लिखेंगे। क्या करेंगे, वन नाइन फोर जीरो, ये दिनेश जी का था ना, एग्जाम्पल के लिए हमने दिनेश जी का लिया, दिनेश जी का नाम लीजिए, ये देखिए यहां पे लिखेंगे हम दिनेश जी, वन नाइन जीरो फोर जीरो, यहां पे आ जाएगा one nine zero four zero, simple. और भी एक अकाउंट था ऐसा ही जहां पर दोनों साइड पर था, अगर हम आएंगे तो एक और नाम था ना, आ, रमेश जी। रमेश जी में भी देखेंगे तो आप इधर कैश है, इधर ही है, और इसीलिए आपका कोई भी बैलेंस कैरी फॉरवर्ड नहीं आ रहा था, है ना, कोई भी बैलेंस कैरी फॉरवर्ड नहीं आ रहा था। तो बस आप यही वहां भी करेंगे, टू टू फोर जीरो नाम क्या है इनका, रमेश जी, तो यहां जाएंगे आप रमेश जी लिखेंगे, टू टू फोर डबल जीरो, यहां पे भी टू टू फोर डबल जीरो। इसी वजह से इसका कोई यूज नहीं रह गया, है ना, क्योंकि जो अकाउंट का बैलेंस है ही नहीं उसको ना भी लिखे तो चल जाएगा, समराइज्ड वे में यही होना चाहिए, इनको लिखने की क्या जरूरत है, है ना। और इससे क्या हो रही है, कैलकुलेशन ही तो बढ़ रही है बस। फिर आपको टोटल डेबिट भी निकालना पड़ेगा, टोटल क्रेडिट भी निकालना पड़ेगा। हालांकि बैलेंसिंग फिगर है तो आप डेबिट में से जो भी बैलेंस, मतलब अगर क्रेडिट का बैलेंस है तो उसका माइनस कर दो तो डेबिट का बैलेंस आएगा, अगर डेबिट बैलेंस है तो क्रेडिट साइड वाला जो बैलेंस होगा उसको डेबिट वाले में माइनस कर दोगे तो क्रेडिट का बैलेंस आ जाएगा, है ना। बैलेंसिंग आना ठीक है, आसान है, लेकिन फालतू का काम है। इसी वजह से हमने क्या किया, इस काम को बंद कर दिया और इसीलिए ये ज्यादा इस्तेमाल नहीं होता है, ठीक है। अब भैया टोटल कम बैलेंस मेथड क्या होता है, तो अगर मैं बताऊं आपको टोटल कम बैलेंस मेथड क्या होगा, तो टोटल कम नए पेज में बता देता हूं, ये लीजिए यहां पे लिख लेते हैं टोटल कम बैलेंस मेथड, ठीक है, टोटल कम बैलेंस मेथड। इसमें क्या होगा, कुछ नहीं, पर्टिकुलर तो यही रहेगा, बस अब चार अमाउंट के कॉलम खुल जाएंगे, debit credit debit credit debit credit debit credit. आपने दोनों बनाए हुए हैं ना, देखिए आपको कुछ नहीं करना था, कैपिटल अकाउंट है तो यहां पर आप लिख दीजिए, एग्जाम्पल के लिए मैं लिख दे रहा हूं capital account, cash account, Ramesh ji, Dinesh ji, है ना। एग्जाम्पल के लिए मैं ये चार ही नाम ले ले रहा हूं, बाकी तो फिर आप कर ही लोगे, समझ गए तो। अब कैपिटल अकाउंट में अगर आप देखोगे तो हमारे पास जो बैलेंस मेथड था उसमें क्या था, क्रेडिट साइड पे सत्तर हजार था, है ना, तो यहां पे क्रेडिट साइड पे सत्तर हजार बैलेंस मेथड में। हालांकि आप देखोगे तो टोटल कम बैलेंस मेथड में भी सिर्फ क्रेडिट साइड सत्तर हजार था, तो ये सत्तर हजार आ गया। पर जब आप कैश अकाउंट में जाओगे तो कैश अकाउंट में हमारे पास यहां पे थ्री वन फाइव सिक्स जीरो था डेबिट बैलेंस, है ना, तो हम यहां पर थ्री वन फाइव सिक्स जीरो लिख देंगे, ठीक है। ये बैलेंस मेथड के हैं, ठीक है, ये बैलेंस का है, ओके, और ये हमारे पास टोटल मेथड का है। ये किसका है, टोटल मेथड का है, ठीक है, ये किसका है, टोटल मेथड का है, ठीक है, ओके। थर्टी वन फाइव सिक्स जीरो, यहां कुछ नहीं आएगा। पर जब हम इसमें जाएंगे तो भैया जी यहां पर आएगा वन ट्वेंटी सिक्स और यहां पर आ जाएगा nine four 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 zero. बस ये पॉइंट है, क्या यही एज इट इज छापना है, बस बस क्या है, दो दो कॉलम खुल जाएंगे, बाकी एज इट इज छापना है। ऐसे ही दिनेश जी और रमेश जी हैं, तो दिनेश जी में उन्नीस सौ चालीस, उन्नीस सौ चालीस है। अगर आप देखोगे तो यहां तो आया ही नहीं था, यहां तो आया ही नहीं था, यहां पर आएगा उन्नीस सौ चालीस, उन्नीस सौ चालीस, और रमेश जी के में शायद बाईस चार सौ था, बाईस चार सौ है, बस ये आ जाएगा। देखिए रमेश के में बाईस चार सौ, बाईस चार सौ, और क्योंकि यहां पे कुछ था नहीं तो यहां पे कुछ आएगा नहीं, बस यही टोटल कम बैलेंस मेथड। तो यहां पर होता है हमारा आज की क्लास खत्म। Trial balance ledger journal entry के थ्रू बनाए जाते हैं। अब एक ही चीज है बस, सब्सिडियरी बुक। सब्सिडियरी बुक भी हम कर चुके हैं तो वहां पे भी कोई दिक्कत नहीं है। अगर सब्सिडियरी बुक में मान लीजिए परचेज का बैलेंस दिया हुआ है, है ना, हमने वहां परचेज अकाउंट बनाया था, परचेज बुक बनाई थी, तो परचेज बुक में जो बैलेंस होता है, परचेज बुक में जो बैलेंस आएगा वो जाहिर सी बात है कौन सा बैलेंस होगा, डेबिट बैलेंस होगा, ठीक है, है ना। परचेज बुक में जो बैलेंस आएगा वो कौन सा बैलेंस होगा, डेबिट बैलेंस होगा। तो बस ऐसे में कुछ नहीं करना है, हमें इस परचेज बुक के बैलेंस को लेना है एंड परचेज बुक के बैलेंस को हमें परचेज अकाउंट में ट्रांसफर करना है। तो मैं आपको एग्जांपल के लिए बता दे रहा हूं कि जैसे हमने यहां पर परचेज अकाउंट बनाया था, है ना, हमने जब परचेज अकाउंट बनाया तो हमने क्या किया उसमें, हमने क्या किया, हमने कुछ भी नहीं किया, बस हमारे को वहां से जाके उठा के वापस परचेज की जगह पर रख देना है। तो जैसे अगर हम यहाँ परचेज अकाउंट पे गए, परचेज अकाउंट में भैया जी ये रहा, है ना, ये हमारे पास परचेज अकाउंट था, हमें कुछ नहीं करना है भैया जी, यहीं पर टू परचेज लिख देना है, ठीक है, परचेज फ्रॉम सब्सिडियरी बुक या टू परचेज बुक भी लिख दोगे आप तो भी चल जाएगा ना, और यहीं पर वो अमाउंट आ जाएगा। ठीक है, बस इतनी सी बात है। सेल्स बुक होगा तो सेल्स बुक का जो बैलेंस आएगा वो सेल्स अकाउंट में इस साइड आएगा, सिंपल सी बात है, बस इतना करना है, बात खत्म। ठीक है, तो अगर सब्सिडियरी बुक का बैलेंस आपको गिवन है क्वेश्चन में, यानी कई क्वेश्चन ऐसे होंगे जहां पे आप सब्सिडियरी बुक बनाओगे फिर परचेज अकाउंट बनाओगे, तो परचेज अकाउंट जैसा बन रहा है वैसा तो बन ही रहा है, प्लस जो ये सब्सिडियरी का है, सब्सिडियरी का बैलेंस भी वहां चला जाएगा। सब्सिडियरी का बैलेंस पहले आप पूरा परचेज बुक बनाओगे, फिर जो बैलेंस होता है ना लास्ट में कैरी डाउन, इनपुट आउटपुट को छोड़ के इनपुट सीजीएसटी इनपुट एसजीएसटी तो वो इनपुट वाले में जाएंगे, जो बैलेंस बचता है, जो परचेज किया हुआ चीज होगा वो हमारा यहां पर आ जाएगा परचेज अकाउंट में उठ के। और सिंपल सी बात है भैया जी, जो डेबिट साइड है उसी साइड ही आएगा, तभी तो परचेज बढ़ेगी, क्रेडिट परचेज जुड़ेगी, या फिर जिन पर्सन का नाम होगा उन पर्सन के हिसाब से आएगा। लेकिन जब बुक बनाते हैं ना तो टोटल बैलेंस ही बाहर लिखते हैं, क्योंकि परचेज बुक में उस पर्सन का नाम होता है। तो फिर अब हम अगर दस बारह ही नाम लिखने होंगे तो हम अकाउंट क्यों बना रहे हैं, है ना, हम बुक क्यों बना रहे हैं, हम अकाउंट ही बनाते डायरेक्ट। ठीक है, तो ये बात आपको ध्यान रखनी। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। कोई ज्यादा टफ चैप्टर नहीं है, इसीलिए लोग ज्यादा ध्यान भी नहीं देते, पर मेरी उम्मीद रहेगी आप एटलीस्ट इस चीज को समझें जरूर, है ना, इस चीज को समझें जरूर, है ना, ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए तो फिर यहां पर आकर हमारी ये क्लास होती है खत्म, जिसमें हमने तीनों मेथड्स पढ़ लिए हैं, जिसमें हमने ledger भी बनाया, जिसमें हमने trial balance भी बनाया। तो ये दोनों चैप्टर हमारा कंप्लीट होता है। जर्नल एंट्री से अगर आप एक बार देखना स्टार्ट करेंगे, जर्नल एंट्री, सब्सिडियरी बुक और ledger एंड trial balance, तो आपको ये पूरा लिंक भी समझ में आ जाएगा। वैसे भी आ ही गया होगा, है ना, अगर अभी तक नहीं देखा तो संडे निकाल के देख लीजिए, तीनों लेक्चर एक साथ देखेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। चलो फिर लास्ट में जो निक्कू भैया बोलते हैं, क्या बोलते हैं वो आप सभी से कहते हैं, thank you so sweet of you, आप यहां आते हैं और हमारा हौसला अफजाई करते हैं। मुझे उम्मीद है कि अब एग्जाम्स पास में आ रहे हैं तो आप पढ़ना स्टार्ट कर चुके होंगे, क्योंकि कॉमर्स के बच्चों में एक चीज कॉमन होती है <laughs> कॉमर्स में कॉमन बात क्या है कि वो एग्जाम के प्रेशर पे ही पढ़ते हैं मोस्टली, सारे नहीं पर मोस्टली लोग। पर प्लीज, क्योंकि लाइफ थोड़ी सी इनोवेटिव है तो पढ़ाई जितनी जल्दी करेंगे उतना ही आपको टाइम मिलेगा क्रिएटिव थिंकिंग के लिए भी, और वो भी जरूरी है। अब सिर्फ पढ़ाई से काम नहीं चलता, इंटेलेक्चुअली भी सोचना पड़ता है, थोड़ा सा इनोवेटिव भी होना पड़ता है, क्रिएटिव होना पड़ता है, कम्युनिकेशन स्किल्स पे भी ध्यान देने पड़ते हैं। ठीक है, सो मेरी विशेषता हमेशा आपके साथ है, लेकिन मेहनत आपको ही करनी है। वो यूनिकनेस आपके अंदर होगी, उसको आपको ही खोजना है। ठीक है, चलो फिर keep smiling, because smile is the biggest gift you can give to your loved ones. And tata, bye bye.